आप सभी को नमस्कार और बहुत बहुत स्वागत। साथियों, आज हम लोग जिस विषय पर बात करने जा रहे हैं उसका शीर्षक है Jan Natakon Ki Parampara. और हम इस पर वक्तव्य रखेंगी, हमारे बीच उपस्थित हैं उषा जी, उषा वैरागकर आठले जी, जो प्राध्यापक तो रही ही हैं और लेकिन वे लंबे समय से नाटकों पर काम करती रही हैं। नाटकों की अनेक विधाओं पर, उसके अनेक अनेक रूपों पर, रंगशिल्प पर, तरह तरह की परियोजनाओं पर उनका लंबा काम रहा है। तो उस पर बातचीत करने से पहले मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। यहाँ पर उपस्थित सभी, पहले सबसे ज़्यादा तो मैं छात्राओं का स्वागत करती हूँ जिन जिनकी ज़रूरत है ये विषय और उनके पाठ्यक्रम में ये शामिल है, लेकिन कई बार वे इस इस विषय को लेकर भटकती रही हैं और चूँकि पाठ्यक्रम में है लेकिन उस हिसाब से संदर्भ में वो पुस्तकें नहीं रही हैं और पुस्तकें मिलती भी हैं तो बहुत ही पारंपरिक ढंग की पुस्तकें मिलती हैं जिस पर जिस पर बहुत गहराई से और व्यवहारिक धरातल पर काम नहीं हुआ है। तो सबसे पहले मैं उन छात्राओं का स्वागत करती हूँ जिन्हें इस विषय की ज़रूरत थी, अब वे लगातार इस पर बात करती रहती थी। तो आप सभी का स्वागत है इस कार्यक्रम में। और हमारे बीच भावना मैडम भी जुड़ गई हैं, बृजबाला मैडम जुड़ गई हैं, सुमन जी जुड़ गई हैं, हमारे हिंदी विभाग के सभी साथी वे सभी जुड़ रहे हैं, कुछ जुड़ रहे हैं, कुछ जुड़ गए हैं। आप सभी का स्वागत है। प्रिंसिपल मैडम, प्राचार्य मैडम किसी काम में व्यस्त हैं, वे भी अभी जुड़ने वाली हैं, उनसे मेरी अभी बात हुई है। और आ, हमारे महाविद्यालय के प्रबंधक डॉक्टर शशिकांत दीक्षित जी भी थोड़ी देर बाद आ, वे हमारे इस कार्यक्रम से जुड़ेंगे। और आप सभी का स्वागत है आर्य महिला महाविद्यालय की तरफ से। और इस विषय पर जो हमारे लिए महत्वपूर्ण विषय है आज के लिए और जो जिसके संयुक्त तत्वावधान में हिंदी विभाग और I Q A C के संयुक्त तत्वावधान में जो Vimarsha Forum चलता है, जिस पर हम लेक्चर सीरीज कराते हैं अलग अलग विभागों की तरफ से, उसकी तरफ से इस विषय को हम लोगों ने निश्चित किया था। खासतौर से बच्चों से विचार विमर्श करके यह विषय रखा है हम लोगों ने। तो आप सभी का स्वागत है। और इस विषय पर वक्तव्य देने के लिए उषा जी हमारे बीच हैं और जिनका नाटकों पर एक लंबा अनुभव रहा है। तो प्राध्यापन के दौरान भी उन्होंने जिन चीज़ों को देखा होगा अपने विद्यार्थियों के माध्यम से और पढ़ाते वक्त जिन चीज़ों को उन्होंने देखा और समझा, उस अनुभव के आधार पर उन्होंने कई पुस्तकें, कई परियोजनाएं, कई रंग शिविर, अनेक जो संगोष्ठियां होती हैं उससे जुड़ी हुई चीज़ें संयोजित की है आपने। और उसमें सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी काम आपने किया है वह वह है नाटकों के संबंध में लोक जो विधा है, लोक की जो विधा है, जन नाटकों की जो विधा है, उस पर आपका लगातार चिंतन रहा है और आपका काम रहा है।
हम जानते हैं कि जब शास्त्रीय विधा में हम ज़्यादा जाते हैं, यानी अगर हम देखें कि नवजागरण काल के समय से भारतेंदु हरिश्चंद्र ने जिस औपनिवेशिकता की छील की थी, यानी उसे काटा था, संस्कृत परंपरा में हमारे यहाँ नाटकों की एक लंबी भूमिका रही है, लेकिन वह भूमिका धीरे धीरे कैसे क्षीण होती है और वह धीरे धीरे जनता से कैसे कटता जाता है और उसके ऊपर औपनिवेशिकता जो हावी होती है और तरह तरह की और भी कला कला के लिए जो जो एक नारा चलता है, उस आधार पर कला धीरे धीरे सिर्फ़ कला के लिए होती गई और समाज और जनता से कटती गई है। उस चीज़ पर, उस चीज़ पर पहली निशानदेही भारतेंदु हरिश्चंद्र हिंदी नाटकों में करते हैं नवजागरण के युग में। और अंधेर नगरी जैसे नाटक जिसको कि नुक्कड़ नाटक के माध्यम से तमाम अनेक अनेक माध्यमों से खेला जा सकता है। और यही सबसे ज़रूरी चीज़ थी कि नाटक को कैसे शास्त्रीयता से और जो बिल्कुल आभिजात्य वर्ग है, जिसकी अपनी समस्याएँ हैं, अपनी चीज़ें हैं, या जो नाटक को मनोरंजन या कला के आस्वादन के लिए समझता है, लेकिन एक और जनता है जो कला जिसके लिए जिसके लिए बिल्कुल रोज़मर्रा की चीज़ है, जो उसके जो उसके उसके साथ जो अन्याय है, जो अत्याचार है, जो भूख है, जो पीड़ा है, जैसे बंगाल के अकाल को लेकर तमाम उन दिनों जो चीज़ें हो रही थी, उन चीज़ों से जो जनता कट गई थी और अपनी बात को उस कला के रूप में नहीं रख पा रही थी, उस जन नाटक की जो परंपरा रही है, यह हमारे सामने आना बेहद ज़रूरी है। तो ऐसी भारतेंदु हरिश्चंद्र के बाद से प्रसाद ने जिस तरह से राष्ट्रीय चेतना को लेकर नाटक लिखे और उनका मंचन हुआ, उसके बाद स्वतंत्रता के पहले की जो पृष्ठभूमि नाटक की रही और स्वतंत्रता के बाद की जो पृष्ठभूमि बनी, उस बीच में इप्टा का, इप्टा की स्थापना हुई और इप्टा ने धीरे धीरे नुक्कड़ नाटकों और कम खर्च में बहुत ज़रूरी और बहुत ज़मीनी स्तर पर नाटकों का जो नाटकों में जो नवाचार शुरू किया और जिसे ज़िंदगी से जोड़ा जोड़ा और ज़मीन से जोड़ा, आम जनमानस से जोड़ा, तो इसमें इप्टा का बहुत बड़ा योगदान रहा। इसके बाद राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय और तमाम छोटे बड़े बहुत सारे ग्रुप्स, बहुत सारे समूहों का निर्माण हुआ, जिन युवा पीढ़ी ने बहुत बड़ी संख्या में नाटकों में भाग लेकर उसे सड़क पर उतारा और जीवन की छोटी छोटी समस्याएँ जो राजनीतिक थी, सामाजिक थी और उनके और देश निर्माण के लिए जो बहुत ज़रूरी थी, जो जातिवाद पर बात करती थी, जो जेंडर विमर्श पर बात करती थी, इन सारी समस्याओं को नाटकों के माध्यम से, उन कलारूपों के माध्यम से और उन रंग रंग शिल्प के माध्यम से उन्होंने इसको, उसको सामने रखा। हम जानते हैं कि हमारे ही देश में भिखारी ठाकुर जैसा नाटककार भी हुआ, जिन्होंने विदेशिया जैसे माध्यम से गांव के ग्रामीण इलाके की जो समस्याएं थी, उनके जो पलायन थे, उनके जो दुख थे, वहाँ की जो स्त्रियों की स्थिति थी, तमाम और सारे बारीक विषयों पर जिस पर हमारा ध्यान नहीं जाता, उस विधा को विदेशिया के माध्यम से उन्होंने हमारे सामने उस मर्म को रखा। और आज हम जानते हैं कि भिखारी ठाकुर के बिना और इस तरह के बहुत से नाटकों के बिना हमारे नाटक की पूरी परंपरा अधूरी रह जाएगी। तो ये हमारे जन नाटक की परंपरा बहुत लंबी और बहुत पुरानी और बहुत सुदृढ़ रही है। इस पूरी परंपरा पर विस्तार से उषा जी बात रखेंगी। मुझे याद आता है कि जब हम हबीब तनवीर को पढ़ते हैं, आगरा बाजार को पढ़ते हैं, तो उस उसे पढ़ते वक्त ध्यान आता है कि कैसे औपनिवेशिकता के लपेटे में लिपटा हुआ जो नाटक है, उसका जो शिल्प है, उसका जो दृश्य विधान है, उसे कैसे उन्होंने धीरे धीरे उतारा है और जनता से कैसे जोड़ा है, आगरा बाजार के माध्यम से, चरणदास चोर के माध्यम से, और आगे अनेक नाटककार ब कारंत हुए और भी हमारे बच्चे जानते हैं जो सिलेबस में पढ़ते हैं, उसके अलावा भी जो बच्चे जानते हैं। तो ये ये पूरी परंपरा है जो एक दूसरी परंपरा के समानांतर चलती है, उससे संवाद करती हुई चलती है, कभी-कभी उसका प्रतिरोध करती हुई चलती है और सीधे बात करती हुई चलती है, जिसमें जनगीत हैं, तमाम तरह के दृश्य अलग-अलग ढंग के हैं, उसके बहुत सारे लेयर्स हैं। तो ये जननाट्य परंपरा कहाँ से शुरू होती है और इसका क्या योगदान है स्वातंत्र्योत्तर भारत के निर्माण में और इसकी क्या ज़रूरत है अब के समय में, इस पर उषा जी विस्तार से बात करेंगी और वो पीपीटी के माध्यम से बात करेंगी, तो वो हमारे लिए, हमारे बच्चों के लिए और ज़्यादा बेहतर होगा, वो ठीक से उसको बिल्कुल ठीक ठीक जगह पर समझ पाएंगे। उषा जी तमाम नाटकों में अभिनय कर चुकी हैं, बहुत मुख्य भूमिका उनकी रही है, अनेकों दर्जनों नाटकों में उनकी मुख्य भूमिका रही है, अनेक नाटकों का निर्देशन किया है, पुस्तकें लिखी हैं, मराठी भाषा से अनेक नाटकों का, अनेक किताबों का उन्होंने अनुवाद किया है। एक फिल्म बनी थी, छोटी फिल्म थी, टेलीफिल्म, जिसका नाम है बच्चे सवाल नहीं करते, उसमें उन्होंने भूमिका अदा की है और वो बेहतर फिल्म है, हम लोगों को वो फिल्म देखनी चाहिए। तो इस तरह से अनेक अनेक तरह से अनेक सांस्कृतिक मोर्चों पर, साहित्यिक मोर्चों पर, खासतौर से नाटक के माध्यम से उषा जी लगातार सक्रिय रही हैं। आज वे हमारे बीच उपस्थित हैं। हम आर्य महिला महाविद्यालय की तरफ से आपका स्वागत करते हैं और इस महत्वपूर्ण विषय पर बात करने के लिए आपको आमंत्रित करते हैं। उषा जी।
नमस्कार। Arya Mahila P G College के हिंदी विभाग ने मुझे आज Jan Natakon Ki Parampara पर बात करने के लिए आमंत्रित किया। ये मेरे लिए बहुत खुशी की बात है।
क्योंकि अभी तक नाटक पढ़ाते हुए या नाटक के क्षेत्र में सीधे सीधे काम करते हुए भी अपने बहुत सारे अनुभवों को साझा करने का आ, मौका कम मिला है और वो भी विद्यार्थी साथियों के बीच, युवा साथियों के बीच। इसलिए ये मौका दिए जाने के लिए मैं वंदना जी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के माध्यम से अपनी बात रखना चाहती हूँ ताकि ज़्यादा क्लियर भी हो। आप लोगों में से किसी को यदि सवाल कुछ आते हैं आपके दिमाग में, शायद मेरे बताने में या पीपीटी में कोई चीज़ छूट जाए और आपकी यदि जिज्ञासा होगी तो आप निश्चित रूप से अंत में पूछ सकते हैं। उम्मीद है दिखाई दे रहा होगा। तो आज का हमारा जी हमारा आज का हमारा विषय है Jan Natakon Ki Parampara.
जी बिल्कुल बिल्कुल दिखाई दे रहा है।
एक सेकंड, माफ कीजिएगा, थोड़ी सी टेक्निकल गड़बड़ियां हो ही जाती हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि नाटक क्या है। हालांकि आप लोगों के पाठ्यक्रम में है तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, तो इस हिस्से को हम थोड़ा तेजी के साथ ले लेंगे। नाटक को दृश्य काव्य कहा जाता है, ये हम सब जानते हैं। उसको दृश्य काव्य इसलिए कहा जाता है क्योंकि काव्य या साहित्य की जो अन्य विधाएं हैं ये प्रायः श्रव्य या पठनीय विधाएं होती हैं। जब से मुद्रण का आविष्कार हुआ तब से हम किताबें छपने लगी या अन्य माध्यमों से छपी हुई चीजें हमें मिलने लगी, तो साहित्य का वो आ, पठ्य या श्रव्य हिस्सा है। परंतु नाटक जो लिखा तो जाता है, परंतु वो तब तक पूरा नहीं माना जाता कि जब तक वो रंगमंच पर अभिनीत नहीं किया जाता है। इसलिए नाटक को दृश्य काव्य कहा जाता है। बाकी साहित्य की विधाओं में या काव्य की विधाओं में हम देखते हैं कि हमको जो पाठक या श्रोता होता है उसे स्वयं चीजों को इमेजिन करना पड़ता है, कल्पना करनी करनी पड़ती है। परंतु नाटक में हम देखते हैं कि मंच में हमको जीवित अभिनेताओं के माध्यम से वे सारी चीजें दृश्यमान होकर दिखाई देती हैं जो किसी नाटककार ने अपने नाट्य लेख में लिखी हैं। तो इसलिए हम कह सकते हैं ये कि नाटक के लिए दृश्य करने के लिए सबसे प्रमुख चीज होती है रंगमंच या अभिनय स्थल। अब इसके बाद विस्तार में हम नहीं जाएंगे कि रंगमंच या अभिनय स्थल कितने प्रकार के होते हैं, पर मोटा मोटी हम कह सकते हैं कि सामान्य जो ऑडिटोरियम या प्रेक्षागृह के तरह का जो होता है उसमें एक तरफ मंच होता है और उसके सामने दर्शक बैठते हैं। परंतु जो लोक नाटक होते हैं या जो खुले में खेले जाते हैं, कई बार चारों तरफ भी दर्शक होते हैं, बीच में अभिनय स्थल होता है और कई बार एक तरफ नाटक होता है और तीनों तरफ दर्शक बैठते हैं। और तो उसमें अभिनेताओं को घूम घूम कर अभिनय करना होता है जिधर जिधर दर्शक होते हैं। तो रंगमंच और अभिनय स्थल के बिना नाटक अभिनीत नहीं किया जा सकता। कोई ना कोई किसी न किसी प्रकार का अभिनय स्थल आवश्यक होता है। फिर दूसरी चीज, दर्शक आवश्यक होते हैं। अभिनेता उस मंच पर अकेले में ही नाटक नहीं खेल सकते, उनके नाटक खेलने की फिर कोई सार्थकता नहीं रहेगी। जरूर वे अपना पूर्वाभ्यास या रिहर्सल इस तरह से अकेले में करते हैं जहां पे दर्शक नहीं होते हैं, परंतु जब उसका मंचन होना है, जब उसकी प्रस्तुति होनी है, तब दर्शकों की आवश्यकता होती है। तो जो प्रेक्षागृही रंगमंच होते हैं उसमें दर्शक दर्शकों को बुलाया जाता है, वे अपने घर से चलकर, अपनी जगह से चलकर प्रेक्षागृह में नाटक देखने आते हैं। परंतु आगे जाकर हम जो नुक्कड़ नाटक जैसी विधा देखेंगे उसमें किसी एक नुक्कड़ पे या किसी आंगन में या किसी एक ऐसी जगह पे जहाँ पे लोगों की लोगों का आना जाना चलता है या वो उनका समूह लगातार वहां पर देखने के लिए उपलब्ध हो सकता है, ऐसी जगह नाटक होते हैं। तो यहाँ कहा जाता है कि अभिनेता स्वयं दर्शकों तक पहुंच रहे हैं। तो ये दो प्रकार का हमको दिखाई देता है कि एक तो दर्शक स्वयं उठकर प्रेक्षागृह में आते हैं नाटक देखने, और दूसरा जहां पर नाटक अभिनय स्थल पर जाकर दर्शकों के बीच अभिनेता स्वयं खेलते हैं। वहां पर वो बुलाते नहीं हैं, स्वयं जाकर खेलते हैं, वहीं वो हाका पाड़ कर पुकार कर दर्शकों को जमा करके फिर नाटक शुरू करते हैं। तो बड़ा अनौपचारिक सा ये नाटक का प्रकार होता है। नाटक को दृश्य करने के लिए तीसरी चीज है कि अभिनेता एवं अन्य सहयोगी कलाकारों की आवश्यकता होती है। अब ये सहयोगी कलाकार, अभिनेता तो समझ में आता है कि जो मंच पर अभिनय कर रहे हैं। कोई भी जब नाटक लिखा जाता है उसमें जो नायक, नायिका या अन्य पात्र होते हैं, उसका, उसकी भूमिका अदा करने के लिए अभिनेता और अभिनेत्रियां अभिनय करते हैं। वे पहले उस नाटक की पूरी कथा वस्तु को समझते हैं, पूरी उसके पात्रों का जो चरित्र चित्रण होता है, उसका जो ग्राफ होता है, उनकी जो पृष्ठभूमि होती है, उन सबको समझकर वे अभिनय करते हैं। परंतु अभिनेताओं के अलावा भी नाटक के लिए अन्य बहुत से सहयोगी कलाकारों की आवश्यकता होती है, जैसे रंगभूषा या मेकअप करने के लिए, अभिनेताओं के लिए वस्त्र सज्जा या कॉस्ट्यूम बनाने के लिए कॉस्ट्यूम मेकर्स की आवश्यकता होती है। इसी तरह जो मंच सजा हुआ हमको दिखाई देता है, मंच सज्जा जिसको कहते हैं, तो मंच सज्जाकारों की आवश्यकता होती है। कई बार पर्दे बनते हैं तो उसके लिए चित्रकारों या पेंटर्स की आवश्यकता होती है। साथ ही साथ नाटक यदि प्रेक्षागृह में खेला जा रहा है तो वहां पर लाइट अर्थात प्रकाश व्यवस्था और साथ ही साथ ध्वनि व्यवस्था, तो माइक्रोफोन्स आदि सब लगाने के लिए भी लोगों की आवश्यकता होती है। तो इन सब जो मंच पर अभिनय करने वाले होते हैं वो अभिनेता कहलाते हैं, और जो मंच के पीछे इन नाटक को, नाटक की प्रस्तुति के लिए सहायता प्रदान करते हैं उनको हम मंचोपार्श्व के कलाकार या बैक स्टेज आर्टिस्ट कहते हैं। तो पहली चीज ये है कि हमको किसी भी नाटक को दृश्य करने के लिए रंगमंच, दर्शक एवं अभिनेताओं की आवश्यकता होती है। ये तीन चीज अत्यावश्यक है। अब नाटक के प्रकार, तो शास्त्रीय नाटक, शास्त्रीय नाटक जिसमें हम संस्कृत नाटक, हम खासकर यहाँ पर भारतीय नाटकों की बात कर रहे हैं, और भारतीय नाटकों में भी हम हिंदी नाटकों पे ज्यादा बात कर रहे हैं क्योंकि हम हिंदी विभाग के अध्येता हैं सब लोग, और साथ ही साथ हिंदी की परंपरा की हम यहाँ पर ज्यादा बात कर रहे हैं। तो इसमें हमको चार प्रकार के प्रमुख नाटक दिखाई देते हैं। शास्त्रीय नाटक, जो संस्कृत नाटकों की परंपरा हमको दिखाई देती है उनको हम शास्त्रीय नाटक कहते हैं। इसलिए क्योंकि ये भरत के नाट्य शास्त्र, भरत मुनि ने जो नाट्य शास्त्र लिखा था जिसको पंचम वेद कहा जाता है, उसमें जो तमाम प्रकार के तत्व दिए गए थे कि नाटक कैसे खेला जाता है, उसमें अभिनय के कितने प्रकार होते हैं, उसमें मंच के कितने प्रकार होते हैं, उसमें किस तरह से खेला जाता है, बहुत विस्तार के साथ उसका शास्त्र है। और इस शास्त्र का पालन करने में संस्कृत नाटक बिल्कुल उदाहरण स्वरूप प्रस्तुत किए जा सकते हैं। उसके बाद जो नाटकों का विकास हुआ है, उसमें धीरे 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 परिस्थितियों के हिसाब से परिवर्तन होता गया और भरत मुनि के नाट्य शास्त्र की तमाम चीजें उसमें सम्मिलित नहीं की गई और उसमें कुछ नई चीजें भी अपने आप सम्मिलित होती गई हैं। क्योंकि जैसे हम देखते हैं हमारे जीवन पर हमारे आसपास की तमाम परिस्थितियों का असर पड़ता है, उसी तरह हम देखते हैं कि नाटक पर भी जो भी उनके आसपास परिस्थितियों में बदलाव होता है उनका असर बराबर पड़ता है और वे न केवल हिंदी प्रदेशों के बल्कि अन्य प्रदेशों के या विदेशी नाटकों के भी जो तत्व होते हैं उनको धीरे धीरे अंगीकार करते चलते हैं। तो ये पहला प्रकार, इसलिए हम उसको शास्त्रीय नाटक या संस्कृत नाटक कहते हैं। दूसरा प्रकार है लोक नाटक, जिसको लोक नाट्य भी कहते हैं। लोक नाटक और लोक नाट्य दोनों में बहुत बारीक सा अंतर है। लोक नाटक में नाट्यालेख या जो लिखित में नाटक होता है वो उपलब्ध होता है, चाहे उसका विषय लोक का ही क्यों ना हो, कोई पौराणिक, ऐतिहासिक या अन्य क्यों ना हो, मगर उसकी एक लिखित संहिता होती है, लिखित स्क्रिप्ट होती है। परंतु लोकनाट्य जो प्रकार है, ये कथानक तो सबको पता होता है अभिनेताओं को, पर उसकी कोई लिखित संहिता नहीं होती। वे तत्काल रूप से वहीं अपने संवाद बनाते हुए नाटक प्रस्तुत करते चलते हैं। इसीलिए उसमें इसमें बहुत सारी तात्कालिकता होती है, जिसको हम इम्प्रोवाइजेशन कहते हैं। उस तरह का इम्प्रोवाइजेशन भी उसमें बहुत सारा होता है कि जो तमाम उनको उस समय पे सूझता है, दिखाई देता है, वे अभिनेता उसमें जोड़ते चलते हैं और उन उन स्थितियों को, उन उन संवादों को, उन उन भाषाओं को भी उसमें कई बार सम्मिलित करते चलते हैं। तो ये बड़ा मजेदार प्रकार होता है लोकनाट्य और बड़ा फ्लेक्सिबल प्रकार होता है। तो लोकनाट्य में भी हम देखते हैं अलग अलग प्रदेशों में हमारे बहुत सारे अलग अलग लोकनाट्य हैं। हम हिंदी प्रदेश में ही यदि देखें तो लोकनाट्य में छत्तीसगढ़ में मैं जहाँ से आती हूँ, नाचा गम्मत नाम का है। उसके बाद मालवा में हम माच देखते हैं, बस्तर में हमको अलग प्रकार दिखता है। इस तरह से हम देखते हैं अलग अलग प्रदेशों में हमको अलग अलग ये दिखते हैं। भोजपुर क्षेत्र में भिखारी ठाकुर ने जो विदेशिया नाटक लिखा था, बाद में वो विदेशिया शैली करके ही विदेशिया ही लोकनाट्य के रूप में अब प्रचलित हो गया, उसका एक रूप ही हो गया है विदेशिया। इसके तीसरे प्रकार पर हम आते हैं पारसी रंगमंच। पारसी रंगमंच हमारे यहाँ जो अंग्रेज आए और उनके साथ जो उनका व्यावसायिक रंगमंच आया, उसकी उसके अनुकरण में मुंबई में कुछ पारसी लोगों ने मिलकर एक व्यावसायिक रंगमंच स्थापित करना चाहा और इसमें उन्होंने लिए तो भारतीय कथानक, लोक लोक शैलियां भी ली, तमाम चीजें ली, परंतु हम देखते हैं कि इसमें बहुत तामझाम होता था, काफी खर्चीले नाटक होते थे, इसका मंच बड़ा भव्य हुआ करता था, इसमें बहुत सारे पर्दों का, बहुत सारी रोशनियों का, साथ ही साथ उसमें अभिनेताओं की विशिष्ट अभिनय शैली का उपयोग हुआ करता था। तो ये पारसी रंगमंच जो है, ये भारत में बहुत लोकप्रिय था खासकर उन्नीसवीं सदी के अंत में और बीसवीं सदी के प्रारंभिक का तीन चार सदियों तक तीन चार दशकों तक। इसके साथ साथ एक चीज हम हम सबको जान लेनी चाहिए कि हम जो अपना हिंदी सिनेमा देखते हैं, बॉलीवुड खासकर जिसको हम कहते हैं, इस पर पारसी रंगमंच का बहुत असर है आज भी। इसीलिए हमको जो जीवन में सामान्य घटनाएं दिखाई देती हैं, उसके इतर हमको बहुत सारी अविश्वसनीय घटनाएं भी हमको फिल्मों में दिखाई देती हैं। तो ये पारसी रंगमंच की देन है और पारसी रंगमंच के ही व्यावसायिकता को और व्यावसायिकता से उपजे हुए इन तत्वों को लेकर भारतीय फिल्में विकसित हुई हैं। चौथा प्रकार है उसका जन नाटक। जन नाटक इसका मतलब है कि विशेष उद्देश्य को लेकर लिखे जाने वाले नाटक। जब देखने वाले को, दर्शकों को नाटक करने वाले कुछ बताना चाहते हैं, कोई संदेश देना चाहते हैं, जागरूक करना चाहते हैं, किसी बात की जानकारी देना चाहते हैं, तब उस नाटक को जन नाटक कहा जाता है। अर्थात जन को जागरूक करने वाला नाटक, जन को शिक्षा देने वाला नाटक। ये हम लोक नाटकों के कुछ दो ये दिखाए गए हैं इसमें छायाचित्र। ये पहला छायाचित्र है नौटंकी का। इसमें गीत संगीत भरपूर होता है और जो संवाद भी होते हैं वो काफी कुछ गायकी शैली में, विशिष्ट शैली में, काव्यात्मकता के लहजे में सुनाए जाते हैं। तो नौटंकी उत्तर प्रदेश का एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रकार है। उसमें विशेष प्रकार की संरचना होती है और उसके जो अन्य तत्व हैं उसमें अतिशयोक्ति का प्रयोग, काफी कुछ ऐसी घटनाओं का प्रयोग जो चमत्कारिक हैं या जो अचानक होती हैं, अचानक कथा वस्तु में परिवर्तन आ जाता है, इस तरह की बहुत सारी चीजें नौटंकी में होती हैं। उसके बाजू वाला ये जो फोटोग्राफ आप देख रहे हैं, ये संस्कृत नाटक अभिज्ञान शाकुंतलम का है। संस्कृत नाटक या शास्त्रीय नाटकों के बारे में जैसे हमने शुरू में बात की कि ये भरत के नाट्य शास्त्र पे आधारित है, तो इसमें नायक किस तरह का होगा, नायिका किस तरह की होगी, कथानक किस तरह का होगा, वे किस तरह के की वस्त्र सज्जा उनकी होगी। और चूंकि शास्त्रीय नाटक हमारे यहाँ या तो ईस्वी सन के पहले के हैं या ईस्वी सन के कुछ बाद के, इसलिए हम देखते हैं कि उसकी वेशभूषा, रंगभूषा प्राचीन काल की तरह की काफी कुछ होती है। इसमें कई बार संस्कृत के संवाद होते हैं और संस्कृत से जो अनुदित नाटक खेले जाते हैं, अभिज्ञान शाकुंतलम जैसे कालिदास, भास, शूद्रक, ये जो संस्कृत नाटककार थे, इनके बहुत से हिंदी में भी, हिंदी अन्य भारतीय भाषाओं में भी रूपांतर हो चुके हैं। तो उसमें कई बार ये होता है शास्त्रीय नाटकों में कि जो नायक या नायिका होते हैं, जिनके बहुत ही विशिष्ट गुण होते हैं, विशिष्ट प्रकार के विशिष्ट कुल के लोग ये होते हैं, वे प्राय संस्कृत या आज हम यदि कहें उसको तो मानक भाषा का उपयोग करते हैं। परंतु जो श्रमजीवी वर्ग है, उनका सहायक वर्ग है, उसको हम देखते हैं कि वे वहाँ की स्थानीय बोली भाषा में बात करते हैं। तो ये एक फर्क भी हमको शास्त्रीय नाटकों में दिखाई देता है। अब हम आते हैं उत्तर प्रदेश और बिहार दोनों में जो भोजपुर क्षेत्र पाया जाता है, उसके एक बहुत ही महत्वपूर्ण नाटककार भिखारी ठाकुर पे। क्योंकि आप सब इसी क्षेत्र के हैं, इसलिए मुझे ऐसा लगा कि इनकी चर्चा किए बिना आज की हमारी चर्चा अधूरी होगी। और पहले मैं इनके बारे में बताने के पहले ही एक बात ये बहुत स्पष्ट कर दूं कि भिखारी ठाकुर जरूर 19वीं सदी के अंत में उन्होंने नाटक लिखना और गीत गायन और कीर्तन गायन वगैरह करना शुरू किया, मगर उन्होंने जो कुछ भी लिखा है वो आज भी बहुत प्रासंगिक है। उनके जो विषय हैं या उनकी जो प्रस्तुति शैली है वो आज भी बहुत प्रासंगिक है। इसीलिए हम भिखारी ठाकुर को ये मानकर चलते हैं कि लोक नाटकों से होते हुए वे जन नाटक तक उनकी पहुंच बनी हुई है। तो ये भोजपुर के जो प्रसिद्ध लोक कलाकार एवं नाटककार हैं, ये उन्होंने लोक जागरण भी किया है। आगे हम भारतेंदु युग देखेंगे तो ये भिखारी ठाकुर भी लगभग लगभग भारतेंदु युग के ही हैं और थोड़ा उनका द्विवेदी युग तक बल्कि सरक जाता है उनका कार्यकाल। मगर जिस तरह हम भारतेंदु को नव जागरण के या लोक जागरण के प्रणेता कहते हैं, भिखारी ठाकुर को भी इसी तरह का आ, उनका भी महत्व इसी तरह का है। उन्होंने लगभग बारह नाटक लिखे हैं और कई गीत लिखे और उनके जो प्रसिद्ध नाटक हुए विदेसिया, गबर घिचोर, बेटी बेचवा, ये तो आज भी खेले जा रहे हैं। बिहार में तो मैंने इसके बहुत से अलग अलग प्रकार के शैली, तो उनकी एक विदेसिया शैली अब विकसित हो गई है वहां पर कि किस शैली में वो खेला जाएगा, पर उसके बहुत अलग अलग वर्जन्स मैंने देखे हैं। और इसमें और एक बहुत प्रमुख विशेषता है, विदेसिया हो चाहे गबर घिचोर हो चाहे बेटी बेचवा हो, इसमें स्त्री पे स्त्री केंद्रित कथानक है इसके। पुरुष के नौकरी करने के लिए बाहर जाने के बाद स्त्री की क्या दशा होती है। बिहार से बहुत पलायन हुआ करता था, बिहार से या भोजपुर क्षेत्र से कलकत्ते की ओर आजीविका के लिए, उस पर पूरा आधारित है विदेसिया। गबर घिचोर भी एक ऐसा व्यक्ति कि जो जिसने तथाकथित निम्न कुल में जन्म लिया है, उसकी क्या दुर्दशा होती है। और साथ ही साथ बेटी बेचवा जैसे नाम से ही स्पष्ट है कि दहेज जुटा के किस तरह से अपने बेटी को देकर बेचा जाता है। तो भिखारी ठाकुर ने स्त्री मन के, स्त्री पीड़ा के, स्त्री के साथ होने वाले अन्याय और शोषण के बहुत सारे रूप उन्होंने अपने इन नाटकों में व्यक्त किए हैं।
उनके नाटक आज भी बिहार और उत्तर प्रदेश में लगातार खेले जा रहे हैं। जो बहुत सी व्यावसायिक अव्यावसायिक नाट्य मंडलियां हैं, ये निरंतर इनके ये करती हैं, मंचन करती रहती हैं। इसमें एक चीज मैं यहीं पे जोड़ दूं कि राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय जो हमारे देश का सबसे प्रमुख शासकीय नाट्य प्रशिक्षण संस्थान है, वहां पर अब पाठ्यक्रम में भी लोक नाट्य में विदेशिया शैली का प्रादुर्भाव किया गया है। बिहार के संजय उपाध्याय ने इसकी इसकी शुरुआत की है इस शैली की, और अब ये बहुत प्रचलित शैली और स्वीकृत लोक शैली के रूप में भी इसे स्वीकार कर लिया गया है। सबसे बड़ी बात है, भिखारी ठाकुर को भोजपुरी का शेक्सपियर कहा जाता है। शेक्सपियर का पूरे के पूरे अंग्रेजी साहित्य में यूरोप और अन्य देशों में कितना महत्व है, यहाँ तक हमारे देश में भी नाटक की जब बात होती है तो शेक्सपियर की बात के बिना अधूरी रहती है। उसी तरह भोजपुरी में भी भिखारी ठाकुर के बिना कोई भी बात नहीं हो सकती, इसलिए हम इन्हें भोजपुरी का शेक्सपियर कहते हैं। ये भिखारी ठाकुर जी का छायाचित्र है और साथ ही साथ ये विदेशिया का भी एक फोटो है। विदेशिया में हम आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे नारी पात्र काफी हैं और लगातार उनका संवाद जो चलता रहता है, ये उन उन पर जो अन्याय हो रहा है उसके खिलाफ वो लगातार विमर्श करती रहती हैं, अपने अपने समान महिलाओं के साथ भी और पुरुषों के साथ भी। तो इसलिए नाटक बहुत ही महत्वपूर्ण नाटक पूरे ही हिंदी नाट्य जगत के लिए माना जा सकता है। पारसी रंगमंच की हमने शुरू में बात की थी, तो यहाँ हम देखते हैं कि पारसी रंगमंच में हम देखते हैं यहाँ पे पर्दे वर्दे ही किस तरह से अलग से दिखाई दे रहे हैं और इसमें बहुत से पौराणिक कथानक, बहुत से ऐतिहासिक कथानक लिए जाते थे। इसके संवाद उर्दू मिश्रित बहुत थे, क्योंकि तब हम हम देखते हैं कि तब फारसी का काफी कुछ प्रभाव था हमारे यहाँ की कानून व्यवस्था से लेकर राजकाज की भाषा में भी, इसलिए हम देखते हैं। और इसके लेखक भी जो थे उन्होंने नौट नौटंकी जैसी हमारी जो लोक शैलियां होती हैं उसके साथ तालमेल करते हुए इस व्यावसायिक रंगमंच को जो स्थापित किया, उसमें शेर व शायरी और तमाम चीजें बहुत हुआ करती थी। और इसी के बाजू का ये जो नाटक है जिसको हम जन नाटक कह सकते हैं, ये भगत सिंह पर पीयूष मिश्रा का लिखा नाटक गगन द मामा बाजो उनके जीवन पे आधारित है। तो उसको भगत सिंह के जीवन चरित्र को सबके सामने लाने के लिए खेला गया है, उसके उस उसके उस नाटक का ये चित्र है। तो इसको हम जन नाटक कहते हैं, जहाँ पे जन को सीधे सीधे कोई बात हमको बतानी होती है। ये बात हम लोगों ने शुरू में ही देख ली है।
अब हम आते हैं, एक हमारे यहाँ लोक और जन, इसमें हमेशा बहुत भ्रम की स्थिति या संदेह की स्थिति होती है। प्रायः हम पर्यायवाची के रूप में भी कई बार लोक और जन का प्रयोग करते हैं, परंतु इसमें भी थोड़ा सा बारीक अंतर है। लोक कहने पे हमको थोड़ा प्राचीनता का बोध होता है और जन कहने पे हमको थोड़ा आधुनिकता का बोध होता है। सबसे पहली बात। तो जो मैंने सबसे अंतिम इसमें बिंदु लिखा है, हम उसको सबसे पहले लेकर यदि बात शुरू करें तो जीवन शैली जो लगातार हमारी बदलती, क्योंकि हमारे आसपास का भौतिक परिवेश बदलता है, हमारी सुविधाएँ, हमारे संसाधन, हमारे उत्पादन संबंध तभी सभी बदलते चलते हैं और उसका हमारी जीवन शैली पर असर पड़ता है। तो जो पुरानी जीवन शैलियों में जो नाटक खेला जाता था या जिस तरह का समाज रहता था, उसको हम लोक से हम उसका आश, आशय निकालते हैं। लोक का अर्थ ही होता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा ये, दर्शन करना, देखना। तो यहाँ पर ये देखता है, स्वयं करना या स्वयं उसमें कोई हस्तक्षेप करना, ये बात यहाँ पर कम होती है। तो लोक शब्द का यदि हम पारिभाषिक ये देखें तो लोक शब्द मानव सभ्यता के उस मानव समूह के लिए प्रयुक्त होता है जो परंपरा पोषित है, बहुत सहज विश्वासी है, बहुत तर्क कुतर्क वो नहीं करता और पूर्व औद्योगिक समाज होता है। दूसरी चीज, लोक में प्रजातांत्रिक राजनीतिक व्यवस्था और पूंजीवादी उत्पादन संबंध जो हमारे यहाँ लगभग हमारी आजादी के साथ साथ विकसित हुए हैं, ये इसके प्रति जागरूकता नहीं होती, क्योंकि वो पुरानी व्यवस्था में रहते होते हैं और प्रायः वो पुराने जो पुराने पुरानी ग्रामीण व्यवस्था है उसमें वे स्थापित होते हैं। इसलिए हम उनको परंपरा पोषित भी कह रहे हैं। उनको जो विरासत में मिला है उसको वो अपनाने और उसी को अभिव्यक्त करने में ज्यादा विश्वास रखते हैं। दूसरा शब्द आता है जन। तो जन शब्द का प्रयोग प्रायः हमारे यहाँ इस इस अर्थ में, विशेष अर्थ में स्वतंत्रता के बाद ही होता है, जब हमारे यहाँ औद्योगिकरण का आरंभ हुआ। तो मानव सभ्यता के औद्योगिक युग के साथ ही जो जागरूक समझ समझ वाला मानव समूह होता है उसको हम जन कहते हैं। जागरूक का अर्थ ही होता है कि जिसके दिमाग में जिज्ञासा हो, जो और और जानना चाहे, उसको जो भी ज्ञान दिया जा रहा है, प्रस्तुत किया जा रहा है, उसमें उसका संतोष न हो और उसमें उसके बहुत सारे और क्यों, क्या, कैसे, इस पर कुछ जिज्ञासाएँ उसकी विकसित हों। जैसे मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कोई एन के का है, उनका हैंड रेज उन्होंने किया हुआ है, तो हम इसको पूरा ये हो जाए उसके बाद करें ना, तो फिर हमारा टाइम में खत्म नहीं हो पाएगा, है ना। प्लीज आप अपना सवाल नोट कर लीजिएगा और जैसे ही हम समाप्त करते हैं आप पूछिएगा।
तो इस तरह लोक और जन में हम यहाँ पर बारीक अंतर देखते हैं। अब ये जन नाटक, क्योंकि हमारा आज का विषय Jan Natakon Ki Parampara है, तो इसलिए अब हम नाटक के तमाम बाकी के हिस्सों पर बात करने की बजाय हम जन नाटकों पर ही अपनी बात केंद्रित करेंगे। तो हिंदी में जन नाटक की शुरुआत नवजागरण काल से भारतेंदु युग से मानी जाती है। हमारे हिंदी गद्य का आरंभ भी भारतेंदु युग से माना जाता है, क्योंकि खड़ी बोली हिंदी का विकास और साथ ही साथ साहित्य को अपने समाज से जोड़ने का जो आ, सीधा सीधा प्रयत्न दिखाई देता है, ये भारतेंदु युग से ही दिखाई देता है। इसका एक कारण स्वतंत्रता आंदोलन भी था। अंग्रेजों के विरोध में जो स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था, उसकी चेतना भी उस समय के तमाम जितने भी साहित्यकार थे, जो बहुत से पत्रकार भी थे, ये यहाँ पे रेखांकित करना बहुत जरूरी है। और न केवल पत्रकार थे बल्कि वे इस दृश्य विधा नाटक से भी कहीं ना कहीं जुड़ते थे, क्योंकि मान के चलते थे कि जन जागरण करना है तो अपनी लेखनी से तो करना ही होगा, अपनी पत्रकारिता से तो करना ही होगा, पर साथ ही साथ जो हमारे लोक नाट्य रूप पहले से लोगों के बीच पहुंचकर एक साथ बहुत सारे लोगों को अपने से वाचिक के माध्यम से, अपने अभिनय के माध्यम से लोगों को प्रभावित करते हैं, उन पर प्रभाव डालते हैं, उसको भी अपनाया जाना चाहिए। खासकर भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इसका इसकी शुरुआत की है। अब चूँकि हमने यहाँ पर हमने नवजागरण शब्द का उपयोग किया, इसलिए उस पर भी थोड़ी सी हम एक मिनट, एक आधे मिनट की बात कर लें कि नवजागरण का अर्थ ही है अपनी समूची समाज व्यवस्था के प्रति आलोचनात्मक दृष्टि रखना। अक्सर क्या होता है, कौन नृप हो हम का हानि वाला जो है कि कोई भी राजा रहे, कोई भी राजकीय व्यवस्था रहे, हमें क्या करना है, हमें उससे क्या लेना देना है, हमारे जीवन में उससे क्या परिवर्तन आना है। ये जो दृष्टि होती है, ये दृष्टि आ, समाज में जो भी बुराइयाँ होती हैं, जो भी अन्याय होते हैं, जो भी अत्याचार होते हैं, जो भी कुरीतियाँ होती हैं, वो वैसी की वैसी जारी रखते हैं। और उससे क्या होता है, समाज का विकास सही तरीके से नहीं हो पाता, समाज आगे नहीं बढ़ पाता है, उसके आसपास जो कुछ भी बदलाव होते हैं उसको वो ठीक ढंग से ग्रहण नहीं कर पाता। इसीलिए नवजागरण के रूप में जो एक आलोचनात्मक दृष्टि आई कि हमारे पास हमको जो भी विरासत में मिला है, परंपरा से मिला है, उसमें क्या अच्छा है और क्या हमारा हमारे काम का नहीं है, इस पर इस पर एक स्पष्ट दृष्टि रखना, इसको आलोचनात्मक दृष्टि रखना कहा गया है। इसमें हम जितने भी हमारे जर्जर मूल्य परंपराएँ होती हैं उसको त्याग कर समयानुकूल नए तत्वों को ग्रहण करना, अर्थात इसमें सारी की सारी पुरानी चीजों का त्यागना नहीं होता है, उसकी जो जर्जर चीजें हैं जो हमारे विकास में बाधा डालती हैं, ऐसी चीजों को का त्याग है। और नए तत्वों का ग्रहण मतलब नए तत्वों का भी सभी तत्वों का ग्रहण नहीं, बल्कि नए तत्वों में उन तत्वों का ग्रहण करना जो हमारे समाज, हमारी संस्कृति और हमारी हम, हमारे विकास को विकास में सहायक हों।
तो भारतेंदु ने आधुनिक हिंदी नाटक की नींव डालने के पहले डालने डालने के लिए सभी प्रचलित नाट्य रूपों से कुछ न कुछ ग्रहण किया है। जैसे उन्होंने संस्कृत की नाट्य परंपरा से दृश्य विधान और हास्य व्यंग लिया उन्होंने। लोक नाट्य परंपरा से चुटीले संवाद और नृत्य संगीत, लोक नाट्य बिना नृत्य संगीत का नहीं होता है, जबकि शास्त्रीय नाटकों में भी नृत्य संगीत होता है, पर वे शास्त्रीय नृत्य होते हैं और ज़रूरी नहीं कि हर जगह वो हो ही। परंतु लोक नाट्य में तो हम देखते हैं, दो चार मिनट के संवादों के बाद आपको एक नृत्य, एक गीत मंच पर प्रस्तुत होता हुआ दिखाई देगा। साथ ही साथ तात्कालिक विषयों पर टिप्पणियों को चुना, जो हमने लोक नाट्य की बात की थी कि जो तात्कालिकता के साथ अपने को जोड़ते हैं तो उन लोग तुरंत तुरंत उन विषयों पर टिप्पणियों को चुनते हैं। ये जन नाटकों ने भी ये परंपरा शुरू की है। जैसे मैं थोड़ा सा गम, मतलब जो लगातार एक एक रस मेरी मेरी बातचीत हो रही है, उसमें थोड़ा सा व्यवधान डालते हुए मैं एक छोटा सा अपना अनुभव शेयर करना चाहती हूँ कि हम एक बार दुलारी बाई नाटक लेकर, मणि मधुकर का लिखा दुलारी बाई नाटक लेकर हम रतलाम गए हुए थे। वहाँ पे पानी की उन दिनों में बड़ी कमी थी। हम वहाँ पहुँचे, मगर हम हम वहाँ नहा नहीं पाए क्योंकि पानी ही उस ढंग से नहीं था। तो हमने जब उसमें मंचन हमारा हुआ तो उसमें जो सूत्रधारों के शुरुआत के जो संवाद हैं, उसमें उन लोगों ने ये बात जोड़ दी। कह रहे भैया ये रतलाम शहर में हम आए हैं, पता नहीं हमको चुल्लू भर पानी में डूबने लायक भी पानी मिलेगा या नहीं। तो ये लोकनाट्य की परंपरा है कि चुटीले संवाद, जो कुछ हो रहा है उसमें हल्का सा चुभाना भी, साथ ही साथ गुदगुदाना भी, तो इस तरह की जो ये जो तत्व होता है वो भारतेंदु के नाटकों में भी हमको दिखाई देता है। साथ ही साथ उन्होंने पारसी थिएटर से लोकप्रिय शिल्प, अर्थात लोगों की नज़र बाँध के रखना, वो देखते रह जाएँ, उनकी जिज्ञासा रहे, अच्छा इसके बाद क्या होगा, इसके बाद क्या होगा, एक आकर्षक उसका बड़ा मंचन हुआ करता था, वो भी भारतेंदु ने ग्रहण किया। अभिनय प्रस्तुति, बहुत ही कसी हुई अभिनय, कसा हुआ अभिनय पारसी थिएटर में हुआ करता था। उनके बड़े लंबे पूर्वाभ्यास हुआ करते थे, क्योंकि इतने लंबे लंबे संवाद कई बार होते थे कि वो बिना पूर्वाभ्यास के तो संभव ही नहीं है। उसके लय के साथ उस उतने शब्दों को याद करके, वाक्यों को याद करके, इसलिए अभिनय प्रस्तुति को भी भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अपनाया। और साथ ही साथ गीत संगीत में सिर्फ़ लोक संगीत नहीं, उन्होंने जो आधुनिक संगीत होता है अलग अलग जगह का, उसको भी उन्होंने इसमें जगह दी है। तो ये जन नाटकों की शुरुआत हम भारत भारतेंदु हरिश्चंद्र से मान सकते हैं। इनका सबसे जो लोकप्रिय नाटक है अंधेर नगरी, ये बच्चों से लेकर बड़ी बड़ी जितनी व्यावसायिक नाट्य मंडलियां होती वो भी खेलती हैं। ये सबसे पहले अठारह सौ इक्यासी में बनारस के नेशनल थिएटर में ही मंचित हुआ है। क्योंकि आप सब बनारस के ही हैं, इसलिए इस बात पर जोर देना मुझे उचित लगा कि हमको अपने शहर का इतिहास भी थोड़ा बहुत और खासकर साहित्य, नाटक आदि से संबंधित इतिहास भी थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। भारतेंदु हरिश्चंद्र के, के साथ एक ये बहुत सकारात्मक चीज थी कि उन्होंने और उनके समकालीन साहित्यकारों ने मिलकर अपनी एक पूरी भारतेंदु मंडल के रूप में एक बना हुआ था और न केवल साहित्य के अन्य विधाओं के लिए बल्कि नाटक के लिए भी उन्होंने भारतेंदु नाट्य मंडली बना ली थी, जिसके अंतर्गत वे स्वयं भी नाटक खेला करते थे। भारतेंदु हरिश्चंद्र का सत्य हरिश्चंद्र में अभिनय आज भी कई जगह हमको कई किताबों में उल्लिखित मिलता है कि वे बहुत शानदार अभिनय किया करते थे। तो भारतेंदु ने अपने नाटकों में अंधेर नगरी के अलावा उनका भारत दुर्दशा बहुत महत्वपूर्ण है, नील देवी बहुत महत्वपूर्ण नाटक है। भारतेंदु ने जन केंद्रित कथानकों को चुना। उन्नीसवीं सदी का अंत और बीसवीं सदी का आरंभ, हालांकि भारतेंदु का भारतेंदु की मृत्यु तो उन्नीसवीं सदी के अंत में ही हो गई थी, फिर भी उस समय जिस तरह का स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा था अठारह सौ सत्तावन के संग्राम के बाद धीरे धीरे जिस तरह का विकसित हो रहा था, पुनर्जागरण हमारे यहाँ दिखाई दे रहा था, जो कुप्रथाओं को नवजागरण दिखाई दे रहा था, उसमें जो समाज सुधार की बातें भी चल रही थी, उन सबको उन्होंने अपने कथानकों में चुना और उसकी बहुत लोकनाटकीय तरीके से उन्होंने बहुत मजेदार तरीके से हंसी भी उड़ाई है। अंधेर नगरी मुझे उम्मीद है आप लोगों ने सबने पढ़ा होगा। इस पर भी मैं एक अपना छोटा सा अनुभव साझा करना चाहती हूँ। ये सबसे पहले जब मैंने अभिनय करना शुरू किया हिंदी नाटकों में, मराठी नाटकों में तो मैं पहले भी करती रही, पर हिंदी नाटकों में जब अभिनय शुरू करना करना शुरू किया उन्नीस सौ तिरासी में, आप लोग शायद कई लोग उसमें पैदा भी नहीं हुए होंगे तब तो, तो तब हम हम जो अंधेर नगरी कर रहे थे तो हमारी रिहर्सल देखने के लिए, पूर्वाभ्यास देखने के लिए हम एक स्कूल में रिहर्सल करते थे, वहां के कुछ बच्चे भी आ जाते थे। तो उन बच्चों हमने देख देख कर हमारे सारे संवाद उनको याद हो गए, उनके पाठ्यक्रम में भी था। पहले मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में तीसरी चौथी के पाठ्यक्रम में अंधेर नगरी नाटक हुआ करता था, उसका कुछ अंश था, बड़े बड़े उसके हिस्से नहीं थे उसमें, पर उन लोगों ने हमसे पहले उन लोगों ने अपना मंचन कर लिया अपने स्कूल में आ, किसी एक फंक्शन में। तो अंधेर नगरी नाटक इसीलिए इसका उल्लेख इसीलिए बहुत जरूरी है, और ये जन नाटक के रूप में भी आता है, क्योंकि इसमें अंधेर नगरी चौपट राजा, आपको सबको पता है इसका, ये टके सेर भाजी टके सेर खाजा, मतलब यदि पूरे राजनीतिक व्यवस्था यदि आपकी गड़बड़ होती है तो क्या बीतती है वहां की जनता पर। उस समय तो प्रजा हुआ करती थी, राजा और प्रजा वाली वाला नाटक है ये, तो क्या बीतती है इसका पूरा उसमें ये है, और राजा किस तरह अपने मूर्खता के कारण ही अंततः मारा जाता है, ये भी उसमें बताया गया है। तो ज़रूर हमारे यहाँ स्वतंत्रता के बाद प्रजातंत्र आया, परंतु उस तरह से प्रजातांत्रिक व्यवस्था कभी कायम उस ढंग से नहीं हो पाई। और इसलिए हर एक राजनीतिक कार्यकाल में कुछ न कुछ विसंगतियाँ बनी ही रही हैं। तो भारतेंदु ने भी अंग्रेज़ों के जमाने में जो कुछ भी विसंगतियाँ थी, उनको उन्होंने अपने इस कथानक में चुना, जो आज भी बहुत प्रासंगिक बनी हुई हैं। तो इनके इसीलिए कथानक राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक चेतना से भरे हुए कथानक हुआ करते थे। और उनके, चूँकि अंग्रेज़ी राज के ही उनके सारे के सारे नाटक थे तो अंग्रेज़ी राज राज के समस्त अन्याय शोषण के खिलाफ जन जागरण के लिए उन्होंने ये नाटक लिखे और साथ ही साथ मंचित भी किए। इसलिए इनका उल्लेख करना बहुत ही ज़रूरी है। ये उनके आ, कई अंदर नगरी के तो कई अब किताबें निकल चुकी हैं, कॉपीराइट वगैरह सब समाप्त हो गया तो आपको अलग अलग प्रकार के इसके पृष्ठ मिलेंगे। अंधेर नगरी वैसे यूट्यूब में आपको अंधेर नगरी आप देख भी सकते हैं। दो तीन अलग अलग नाट्य संस्थाओं ने अपने अपने नाटक उसमें अपलोड किए हुए हैं। अब हम आते हैं द्विवेदी युग के हरिश्चंद्र भारतेंदु हरिश्चंद्र के बाद द्विवेदी युग और प्रसाद युग। तो इस युग में नाटक जन नाटक हम जिसको कहें, जिसकी बात आज मुख्य मुख्य रूप से करने जा रहे हैं, कम रहे। क्योंकि द्विवेदी युग और प्रसाद युग के जो नाटककार थे, वे सीधे सीधे लोगों से उस तरह से जुड़े हुए नहीं थे जैसे भारतेंदु युग के हैं। दूसरी चीज़, इसमें जयशंकर प्रसाद ही प्रमुख नाटककार के रूप में हम जानते हैं, पर जयशंकर प्रसाद राष्ट्र प्रेम जागृत करने के लिए और उस समय जो समस्याएँ चल रही थीं उसको और ऐतिहासिक समस्याओं को मिलाते हुए वे पूर्व और पश्चिम इन दोनों के जो नाट्य तत्व हैं उनको सम्मिश्रित करके वो नाट्य प्रयोग कर रहे थे, लिख रहे थे। जयशंकर प्रसाद चूँकि कोई अभिनेता नहीं थे, उस ढंग के नाट्यकर्मी नहीं थे, इसलिए उनके नाटक लंबे लंबे संवादों वाले और बहुत ज़्यादा दृश्यों वाले और बहुत ज़्यादा अभिनेताओं वाले थे, इसलिए उस समय उतनी सक्रिय और उतनी सक्षम नाट्य मंडलियाँ नहीं थी कि उनके नाटक खेल सकें। पर जयशंकर प्रसाद के ध्रुव स्वामिनी जैसे नाटक को हम बिल्कुल जन नाटक की तरह प्रस्तुत कर सकते हैं। उसमें जो ध्रुव स्वामिनी के चरित्र के रूप में हमको एक स्त्री की प्रश्नाकुलता दिखाई देती है, पूरी व्यवस्था पर प्रश्न चिन्ह उठाने वाले सवाल जवाब हमको उसमें दिखते हैं, वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये जन नाटकों की जन नाटकों ने इन इन हमारी नाट्य परंपराओं से ये सब चीज़ें ली हैं, हम इसको यही कह सकते हैं।
अब इसका सीधे सीधे मंच पर या रास्ते पर किस तरह से आया, अभी तक हम देख रहे थे किताबों में जो या हमारे जो साहित्यकार थे उन लोगों ने जो नाटक लिखे थे उस उसका विकास कैसे हुआ, वहां तक हम पहुंचे थे। पर इसके बाद हम देखते हैं स्वतंत्रता के बाद ज्यादातर ये हुआ है कि जरूरी नहीं है कि जो नाटक लिखा जाए वो साहित्य के क्षेत्र में भी प्रसिद्ध हो, लोकप्रिय हो, या छपे या उसको बहुत सारे लोग देख सकें। बहुत सारे नाटक सिर्फ मंचन के लिए लिखे गए और जन नाटक प्राय ऐसे ही नाटक हैं कि जो जो कोई यदि समस्या खड़ी होती है, किसी चीज में यदि जागरूक करना है उसके लिए लिखे जाते हैं और फिर खेले जाते हैं। तो जन जागरण और राष्ट्रीय जागरण के लिए कार्यक्रम करते हुए हमारे स्वतंत्रता के थोड़े से पहले से ही कुछ नाटक मंडलियां इस तरह से काम करने लगी थी, क्योंकि 1942 में जो भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था उससे जन जन तक जो चेतना जा रही थी, इसको इन सांस्कृतिक जो मंडलियां थी, नाटक मंडलियां थी, जो हम सिर्फ उसको नाटक मंडली इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि वो नृत्य भी प्रस्तुत करती थी, गीत भी गाती थी और भी कुछ अलग प्रकार की भी चीजें उसमें सांस्कृतिक गतिविधियां करती थी। तो इसमें मैं सिर्फ यहाँ पर मैं सिर्फ दो संगठनों का उल्लेख करना चाहती हूँ। एक मार्स नाम की संस्था है कि जो महिला आत्मरक्षा समिति, महिलाओं का अपना विकास कैसा होना चाहिए, अपने स्वयं की अस्मिता का विकास कैसे हो, इसको लेकर कलकत्ते के आसपास ये समिति बहुत सक्रिय हुई। इसमें कुछ पढ़ी लिखी महिलाएं थीं जिन्होंने ये बीड़ा उठाया कि हम जन स्वास्थ्य और शिक्षा को लेकर हम अन्य महिलाओं को जागरूक करेंगे, और ये कलकत्ते और उसके आसपास के गांवों में काम करने लगी। बाद में धीरे धीरे इनका अन्य प्रदेशों में भी महिला समितियां इस तरह से बनी और वे भी नाटक और गीत गाकर सांस्कृतिक रूप में जन जागरण करती थी। और दूसरा संगठन 1943 के अकाल के बाद, बंगाल का जो अकाल है 1943 में पड़ा हुआ, जो बड़ा प्रसिद्ध है और जिसके लिए बहुत सारे दस्तावेज आ चुके हैं कि ये प्राकृतिक अकाल नहीं था। अकाल मौसम के मार के कारण कई बार कई बार पड़ता है, जिसको हम प्राकृतिक अकाल कहते हैं। परंतु ये अकाल अंग्रेजों की गलत नीतियों के कारण, अंग्रेजों की जो कालाबाजारी करने की नीतियों के कारण या अपने सैनिकों या अपने देश में हम हमारा तमाम अनाज भेजने की गलत नीतियों के कारण, भंडारण की गलत नीतियों के कारण हुआ था, उससे त्राही त्राही मच गई थी पूरे देश में। इस पर भी आपको बहुत सामग्री मिल जाएगी उन्नीस के बंगाल के अकाल पे। तो उस समय अलग अलग जो कलाकार अपनी अपनी कला साधना कर रहे थे या अलग अलग सांस्कृतिक मंडलियों में काम कर रहे थे, वे इस बंगाल के अकाल में जो भूखा भूखा और मरने की बिल्कुल कगार पे पहुंचा हुआ जन था, उनकी सहायता के लिए, सहायता निधि इकट्ठा करने के लिए उन लोगों ने कुछ सांस्कृतिक कार्यक्रम शुरू किए। और बाद में फिर उन्नीस सौ में ही जिसको मैं आगे और थोड़ा सा बताऊंगी, भारतीय जननाट्य संघ या इंडियन पीपल्स थिएटर एसोसिएशन, जिसको इप्टा कहा जाता है, उसका जन्म हुआ। इस संस्था के बारे में मैं इसलिए भी बताना चाहती हूँ कि अभी तक की मेरी, मेरे ख्याल से ये एकमात्र ऐसी संस्था है जो पूरे देश में उन्नीस सौ तिरालीस से लेकर आज तक लगातार चल रही है। बीच में जरूर इसमें कुछ शिथिलता आई थी, परंतु लगातार ये जन जागरण का काम आज भी कर रही है। इसके अलावा भी जो इंडियन पीपल्स थिएटर एसोसिएशन के छतरी तले नहीं भी आई थी, ऐसी भी बहुत सी सांस्कृतिक मंडलियां उस समय अलग-अलग भागों में, अलग-अलग जगह जाकर, गांवों में, शहरों में जा जाकर जन जागरण कर रही थी। तो इसमें आ, किसान सभा जैसे ये थे, किसान सभा, मजदूर सभा, तब इस तरह के कुछ आंदोलन, कुछ संगठन बन गए थे। और जो अंग्रेजों का जो शासन था और जिसमें इन लोगों की तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया जा रहा था, तो अंग्रेजों के खिलाफ जागरण के लिए लोग उन्हें इकट्ठा कर रहे थे। तो ये अपनी बात गीतों, नृत्यों और नाटकों में कहते थे घूम घूम के। उन्हीं के बीच के लोग कई बार होते थे और उन्हीं के बीच के लोग जन जागरण करते थे। इसी के साथ कुछ पढ़ी लिखी पढ़ी लिखे संस्कृत संस्कृति कर्मी भी थे, जो मोबाइल थिएटर जैसे जिसको कहते हैं, घूम घूम के जो नाटक अलग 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 जगहों पे जाकर करते हैं, तो उस तरह से भ्रमणशील सांस्कृतिक मंडलियां भी थी, इन लोग भी जन जागरण किया करते थे। इसी तरह कुछ दल भी थे जो स्वतंत्रता आंदोलन से संबद्ध थे। जैसे आज हम देखते हैं कि हमारे बहुत सारी सरकारी योजनाओं के लिए अनेक नुक्कड़ नाटक होते हैं, उसी तरह से उस समय स्वतंत्रता आंदोलन से संबद्ध जो बहुत सारी अलग अलग छोटे छोटे दल रहे थे, वो भी युद्ध के विरोध में और विश्व शांति के पक्ष में प्रस्तुति देते थे। यहाँ पर एक बात और एक एक पंक्ति में कम से कम हमें रेखांकित जरूर कर लेनी चाहिए कि द्वितीय विश्व युद्ध जो उन्नीस सौ उनतालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस तक लड़ा गया, और हमारे देश में भी तब बांग्लादेश हमारे यहाँ था, चटगांव में बमबारी वगैरह हुई थी, तो जो बंगाल की तरफ का क्षेत्र है बहुत प्रभावित हुआ था। इसलिए युद्ध का विरोध और विश्व शांति के पक्ष में बहुत सारी बातें हुई। साथ ही साथ उस युद्ध के कारण ब्रिटिश गवर्नमेंट ने हमारे ऊपर बहुत सारे बहुत सारी ऐसी चीजें लाद दी थी कि जिसके कारण जन असंतोष बहुत फैल रहा था। तो इसलिए इस तरह के भी नाटकों का तब विकास हुआ। इन प्रस्तुतियों में, खासकर इप्टा की प्रस्तुतियों में हम देखते हैं कि पहली बार परंपरागत और नागर, लोक और या परंपरागत या फिर नागर और आधुनिक कलाओं का संयोग हुआ। इसमें हम बिल्कुल आधुनिक नाटक भी देखते थे। उस उस समय में जब ये शुरू हुआ, एकदम आधुनिक नाटकों का भी मंचन हुआ और साथ ही साथ मछुआरा नृत्य, किसान नृत्य, फसल नृत्य, इस तरह के जो पारंपरिक लोक नृत्य थे उन पर भी बातें हुई। साथ ही साथ इसमें इसी के कुछ लोगों ने कुछ लोक नाट्य भी लिखे जिसमें कथानक बिल्कुल नया था पर उसको खेलने की शैली बिल्कुल पुरानी थी। तो इस तरह की चीजें तब विकसित हुई। इसको भी बड़ा संक्षेप में हम देख लें कि 1941-42 में इप्टा के पहली यूनिट बंगलोर में बनी। ये जो पीपल्स थिएटर इसमें आया है, ये रोमे रोला नाम के जो फ्रांसीसी विद्वान थे उनकी पुस्तक पीपल्स थिएटर थी। उसमें जो हमारे देश के महान वैज्ञानिक है डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा, ये भी इप्टा से जुड़े हुए थे, तो इन्होंने ये नाम यहाँ पर दिया है। और साथ ही साथ और बहुत सारे लोग जो जन नाटक कहला सकते थे, लोगों की जागरूकता, पहले ही हमने बात की 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था, तो इसलिए जन जागरण के लिए बहुत सारे नाटक खेले गए। इनमें अली सरदार जाफरी का ये किसका खून है, जो श्रमिक व्यक्ति थे, कुछ श्रमिक थे व्यक्ति, टी सरमालकर, उन्होंने दादा लिखा, राजेंद्र रघुवंशी ने आग की दीवार लिखा, और इस तरह के कई कई नाटक इस युग में लिखे गए और खेले गए। 1943 के बंगाल के अकाल के बारे में हमने बात कर ली है। तो बहुत सारे लोग, प्रगतिशील लेखक और जन कलाकार और सभी लोग इकट्ठा हुए और उन लोगों ने एक नाट्य संस्था का निर्माण किया और इसकी शुरुआत पर बंगाल से हुई। जैसे हमने उन महिला आत्मरक्षा समिति की बात देखी, बंगाल में हमारे नवजागरण वैसे भी पहले आया है। भारतेंदु ने भी बंगाली नाटक ही पहले अनुदित किए थे और बाद में फिर उन्होंने हिंदी के उस तरह के नए नाटक लिखने शुरू किए थे। तो बंगाल हमारे यहाँ नव नवजागरण का बहुत केंद्र बिंदु माना जाता रहा है। तो बंगाल में ही सबसे पहले पीपल्स रिलीफ कमेटी बंगाल के अकाल से जूझते हुए लोगों के लिए बनाई गई थी और इसमें एक उन्होंने कल्चरल स्क्वाड बनाया था, एक समूह बनाया था कि जो असहाय भूखे प्यासे लोगों के लिए सहायता राशि जमा करे और उनकी मदद करे। तो वहां विनय रॉय के नेतृत्व में इस स्क्वाड, ये स्क्वाड बना था और इसने तमाम देश के अलग-अलग शहरों में, दिल्ली, आगरा, लखनऊ, बम्बई, अहमदाबाद आदि में घूम घूम के उन्होंने नाटकों और गीतों की प्रस्तुतियां करके काफी बड़ी राशि उस जमाने में 2 या 3 लाख रुपए उन्होंने जमा किए थे। आज के कम से कम 100 करोड़ की जितनी मेरे ख्याल से उसकी वैल्यू होनी चाहिए। और इसके कारण कई लोग इस मंडली की तरफ आकर, आकर्षित हुए और इनसे जुड़ने की कोशिश हुई, जो आगे जाके हमको इप्टा के रूप में दिखाई देती है। तो सबसे पहली बैठक चूंकि इसकी 25 मई को हुई 1943 को, इसलिए इसे, इसका ये स्थापना दिवस माना जाता है। इसमें सब लोगों ने मिलकर जितनी भी नाट्य मंडलियां, अलग-अलग कलाकार लोग जुटे थे और इस एक संगठन के अंतर्गत उन लोगों ने काम करना स्वीकार किया। उन लोगों ने एक संकल्प पारित किया कि यह सम्मेलन संकल्प करता है कि आंदोलन को पूरे इसमें जाकर प्रतिनिधियों के अखिल भारतीय समिति एक बने और प्रांतीय समितियां नियुक्त हो जन जागरण को लेकर।
इसमें उस समय अध्यक्ष थे प्रोफेसर हिरेन मुखर्जी। उनका भाषण बड़ा महत्वपूर्ण माना जाता है। उन्होंने कहा था, लेखक और कलाकार आओ, अभिनेता और नाटककार आओ, हाथ से और दिमाग से काम करने वाले। हाथ से मतलब श्रमिक जिन लोग मेहनत मजदूरी का काम करते हैं, और दिमाग से काम करने वाले मतलब हर एक प्रकार के बुद्धिजीवी। काम करने वाले आओ, स्वयं को आज स्वयं को, ये मेरे इसमें दिख नहीं रहा है क्या है, आ, सामाजिक न्याय की नई दुनिया के निर्माण के लिए समर्पित कर दो। तो उन्होंने आह्वान किया था मंच से अध्यक्षीय भाषण देते हुए, और वो चूंकि अंग्रेजों के विरोध विरुद्ध लड़ने वाला समूचा का समूचा समय था, लोग बहुत प्रभावित हुए थे और बहुत तेजी के साथ ये मूवमेंट चला था। अब जन नाटक प्रस्तुत करने के लिए इस जन जन सांस्कृतिक आंदोलन था ये, ये सिर्फ एक संस्था या संगठन नहीं था, इसमें अनेक प्रकार के लोग जुड़े हुए थे। तो ये जन सामान्य की समस्याओं को वाणी देना, उन्हें अपने ऊपर होने वाले अन्याय और असमानता के लिए जागरूक जागरूक करना, अपने गीतों, गाथाओं, नाटकों को सरल और समझ में आने वाली ऐसी भाषा में प्रस्तुत करना जिसे जन समूह आसानी से समझ सके। जैसे यदि हम प्रसाद के नाटक यदि हम जन नाटक के रूप में प्रस्तुत करें तो उसमें की बहुत सारी भाषा जिनको हिंदी परिनिष्ठित हिंदी नहीं आती है उनके लिए समझना बहुत मुश्किल जाएगा। इसके विरुद्ध जैसे हम भारतेंदु का अंधेर नगरी देखते हैं, उसमें ऐसी भाषा का उपयोग है कि बहुत आसानी से जो खास पढ़ा लिखा भी नहीं है उसकी समझ में आ जाए। तो भारतेंदु की इस परंपरा को आगे बढ़ाते हुए नाटकों की प्रस्तुति आदि के लिए कहा गया। और साथ ही साथ यहाँ पर यह भी कहा गया कि जो जिनके बीच में जाकर नाटक करना है उन्हें भी प्रोत्साहित करें कि वे भी अपने जीवन पर, अपनी समस्याओं पर, अपनी तमाम चीजों पर स्वयं भी नाटक लिखें, गीत लिखें और साथ ही साथ प्रस्तुत भी करें। इसीलिए इप्टा में उस समय बहुत सारे किसान, मजदूर और अनेक प्रकार के जो आ, काम करने वाले लोग थे, सभी लोग जुटे जुटे थे और उन लोग उस तरह के कार्यक्रम प्रस्तुत करते थे। इसके प्रथम सम्मेलन में ही लगभग दस रियासतों के, उस समय तो रियासतें थी, प्रदेश बने नहीं थे, उन लोगों ने सैकड़ों कलाकारों ने कलाकारों ने तब शिरकत की थी। इसकी अनेक इकाइयां बनी। बाद में इसका एक सेंट्रल कल्चरल ग्रुप बना जो भ्रमणशील नाट्य मंडली जैसा था, और इन्होंने भारत की संस्कृति से परिचित होने के लिए अंग्रेजों के खिलाफ एक हथियार के रूप में उन्होंने बहुत सारी नृत्य नाटिकाएं तैयार की, जिसमें भारत की आत्मा, अमर भारत, नया भारत, I N mutiny और आज का कश्मीर, ये बहुत महत्वपूर्ण नृत्य नाटिकाएं थीं। और इसमें जो बड़े-बड़े कलाकार माने जाते थे वे सब उपस्थित थे।
प्रसिद्ध संगीतकार रविशंकर, उनके भाई सचिन शंकर, सलिल चौधरी, हिंदी फ़िल्मों के आप पुराने फिल्मी गीत आप देखेंगे तो इनमें सलिल चौधरी, गीतकार शैलेंद्र, साहिर लुधियानवी, प्रेम धवन, कैफी आजमी, बलराज साहनी, इनके नाम आपको बहुत आसानी से मिलेंगे, क्योंकि बहुत ही सक्रिय और रचनात्मक कलाकार थे। और उन्हीं के साथ पृथ्वीराज कपूर, शंभू मित्र, तृप्ति मित्र, रेखा जैन वगैरह ये सब तमाम लोग इसमें सम्मिलित थे। नृत्य निर्देशक, प्रसिद्ध नृत्य निर्देशक उदय शंकर, जिन्होंने बहुत ही क्लासिकल और शास्त्रीय और लोक नृत्यों का मेल करते हुए बैले शैली, भारत की पहली बैले शैली उन्होंने निर्मित की थी। आज भी इनका बनाया हुआ group little ballet troupe Bhopal में स्थित है। उनके आपको वीडियोस यूट्यूब में मिल सकते हैं। बहुत अद्भुत किस्म का काम है। इन्होंने रामायण, पंचतंत्र आदि को इन्होंने अपने इस बैले में उन्होंने प्रस्तुत किया है। तो ये 1943 से उन्नीस सौ उनचास तक, आज़ादी के कुछ दिनों बाद तक काफ़ी तेज़ी के साथ बहुत सारे नाटक, बहुत सारी चीज़ें ऐसी खेली गई जो तात्कालिक समस्याओं को रेखांकित करती थी, नए भारत के निर्माण के लिए प्रेरित करती थी। कौन सी पुरानी चीज़ें लेनी चाहिए, कौन सी अभी के लिए खतरनाक है, इन सब चीज़ों को दिखाने वाले ये तमाम नाटक खेले गए। साथ ही साथ ये चीज़ भी बताना, जन नाटकों की हम बात कर रहे हैं तो जन फ़िल्मों की भी इसमें जुड़ी हुई बात है ये, क्योंकि नाटक के ही लोग जाकर उन्होंने भी फ़िल्में कुछ बनाई हैं और इसी के लोगों ने आगे फ़िल्मों में अभिनय भी किया। तो 1946 में इप्टा के बैनर पर ख्वाजा अहमद अब्बास ने धरती के लाल फ़िल्म बनाई। इसमें तमाम इप्टा के ही लोग हैं और इप्टा के ही बैनर पे ये बनी थी। और इसमें आज जो किसान आंदोलन हुआ है और इसका हल क्या हो सकता है, इसको ये करने के लिए कई बड़े बड़े कृषि वैज्ञानिक सामूहिक खेती की अवधारणा प्रस्तुत कर रहे हैं। तो इस धरती के लाल में 1946 में ये सामूहिक खेती की अवधारणा प्रस्तुत की गई थी। इसलिए मैं यहाँ पर इसका ज़िक्र विशेष रूप से कर रही हूँ, क्योंकि ये जन प्रयास, एक जन कल्पना की बात यहाँ पर की गई थी। इसी के साथ बहुत सारे लोकगीत, लोक नृत्य, समूह नृत्य, नाटक, और सिर्फ़ यहीं तक सीमित नहीं था, बहुत सारे चित्रकारों ने चित्र बनाए, बहुत सारे फोटोग्राफर्स ने अद्भुत अद्भुत किस्म के फोटोग्राफ्स बनाए, फोटोग्राफ लिए और उसको प्रकाशित किया। उसके साथ उसकी बहुत शानदार स्टोरीज उन्होंने तैयार की। मगर यह इप्टा का ये जो पहला दौर था, ये 1960 के आसपास थोड़ा बिखर गया, इसलिए क्योंकि लोग असुविधाएँ भी होने लगी, कई लोगों को आज़ाद भारत में अलग अलग प्रकार का काम करना था, तो इसमें जैसे हबीब तनवीर ने अपना नया थिएटर बना लिया। अच्छा, इसमें हम बीच में एक ये देख लें, जो हमने शुरू में बात की थी कि कई मजदूर किसान भी अपने गीत लिख रहे थे, इन्हीं में एक अमर शेख थे। उस समय की जो मुंबई की जो गिरणी कामगार हुआ करते थे उसमें से ये एक थे, और इन्होंने इनके गीत ये कहा जाता था कि बहुत दूर तक सुनाई देते हैं। इसका बिल्कुल छोटा सा हिस्सा मैं आपको सुनाती हूँ।
सुटला वादळी वारा सुटला वादळी वारा जोमात जरा गाठू किनारा रे गड्या गाठू किनारा रे।
ओ हाती सुकाणू ताठ शीड मग.
भीती कसली
प्रयत्न आपुले यमराजाला.
दडकी बसली.
अरे समाजवादी दीप दिसे तो प्यारा.
गाठू पैल
तो ये इस तरह से उनका कहा जाता था कि वो बिना माइक के गाते थे और काफी दूर हजारों तक लोग सुन सकते थे। सॉरी, ये उस समय का बंगाल के अकाल पर ये कुछ फोटोग्राफ्स जो मैंने बताया है उस पर जल्दी जल्दी दिखा देती हूँ। ये बंगाल के अकाल पे जो बंगाल वालों ने नाटक खेला था नबान, ये बहुत ही बिजन भट्टाचार्य का लिखा नाटक था और इसमें जो अकाल की अकाल की जो दुर्दशा दिखाई गई थी, लोगों की दुर्दशा, उसके जैसा नाटक नहीं हुआ है कहा जाता है आज भी। ये उसी तरह का, उसी पर आधारित है अंतिम अभिलाषा नाम का नाटक। ये लोक नृत्य, इन लोगों ने लोक नृत्यों को ही आधुनिक कथा उसमें सामग्री डालकर, उसका तत्व डालकर, उन्होंने विचार डालकर उन लोगों ने किया था। ये मछुआरा नृत्य है। और ये साथ ही साथ जन नाटकों की हम बात करते हैं और जिस इप्टा की हमने बात की, उसका नारा ही है ये कि जन नाट्य संघ की नायक जनता है। मतलब प्रजातंत्र के लिए जैसे हम कहते हैं प्रजा की चीजें प्रजा के लिए प्रजा प्रजा ही करेगी, वैसे ही ये परंपरा जन नाटकों की शुरू हुई है। इसमें और एक चीज हम सबने सुना हुआ गाना है सारे जहां से अच्छा, ये पंडित रविशंकर ने इप्टा के 1945 का जो अधिवेशन हुआ था उसमें उन्होंने ये किया था, कंपोज किया था।
सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। हम बुलबुलें हैं की ये गुलसिता हमारा हमारा सारे।
तो ये इस तरह की चीजें थोड़ी सी एक रास्ता टूटने के लिए भी जरूरी होती हैं, और कुछ हम उस जमाने की कुछ चीजें सुन ले, देख ले, तो उसमें भी हमें पता चलता है हमारी विरासत कैसी रही है। तो ये फिर धीरे धीरे करके इप्टा की भी गतिविधियां बढ़ी और अन्य संस्थाएं भी इनके साथ साथ काम कर रही हैं। आज तो लगभग 25 राज्यों में हैं और लगभग 600 इकाइयां काम कर रही हैं। अब कविताओं के भी मंचन किस तरह से आ, करते रहे हैं, जिसे हम जन नाटक का ही हम एक आधुनिक रूप मान सकते हैं, ये इस 2-3 मिनट के नाटक में हम लोग देखेंगे।
अरे ठीक से।
हाँ मालिक।
मालिक।
कौन जात हो भाई?
अरे मालिक पूछ रहे हैं कौन जात हो?
दलित है साहब।
अरे तो ठीक ठीक बताओ ना किसमें आते हो?
आपकी गाली में आते हैं, गंदी नाली में आते हैं और अलग किए हुए थाली में आते हैं साहब।
मुझे लगा हिंदू में आते हो।
आते हैं ना साहब आपके चुनाव में।
अच्छा, खाते क्या हो?
अरे मालिक पूछ रहे हैं खाते क्या हो?
जो एक दलित खाता साहब।
अरे तो ठीक ठीक बताओ ना क्या खाते हो?
आपसे मार खाते हैं, कर्ज का भार खाते हैं, तंगी में नून तो कभी अचार खाते हैं साहब।
और मुर्गा?
खाते हैं ना आपके चुनाव में।
अच्छा अच्छा, पीते क्या हो?
अरे मालिक पूछ रहे हैं पीते क्या हो?
जो एक दलित पीता है साहब।
अरे तो ठीक ठीक बताना क्या?
छुआछूत का गम, टूटे अरमानों का दम और नंगी आंखों से देखा गया भरम साहब।
और शराब?
पीते हैं ना साहब आपके चुनाव में।
अच्छा अच्छा, मिला क्या है ये तो बताओ।
जो एक दलित को मिलता है साहब।
अरे तो क्या क्या मिला है?
जिल्लत भरी जिंदगी, आपकी छोड़ी हुई गंदगी, इस पर भी आप जैसे परजीवियों की बंदगी साहब।
मुझे लगा वादे मिले हैं।
मिले हैं ना आपके चुनाव में।
तो ये इस तरह से ये कविता व्हाट्सएप में भी बहुत घूम रही थी और इस पर ये नाटक जैसा बना के फिर इसकी शूटिंग की गई थी।
अब अन्य मंडलियों की भी हम बात करें जो जन नाटक किया करते थे। पृथ्वीराज कपूर ने 1944 में ही पृथ्वीराज थिएटर बनाया था। आज भी जो मुंबई में पृथ्वी थिएटर के नाम से चल रहा है, वो वहीं पर उनका पुराना थिएटर वो किया करते थे और अद्भुत नाटक उन्होंने भी तैयार करवाए हैं। बहुत बड़े बड़े कलाकार जो फिल्मों में या नाटक की दुनिया में भी हमको दिखते थे, वो पृथ्वीराज कपूर के भी थिएटर से आए हैं। फिर हबीब तनवीर का नाम तो आप सब जानते ही हैं, आगरा बाजार शायद आप लोगों के पाठ्यक्रम में भी है, चरणदास चोर आप, आप लोगों के पाठ्यक्रम में है। इन्होंने 1955 को 55 में इप्टा से अलग होकर इन्होंने हिंदुस्तानी थिएटर पहले बनाया और बाद में फिर उन्होंने उसी का नाम नया थिएटर रखा, जो वो मृत्यु पर्यंत करते रहे। आज भी नया थिएटर के नाम से उनकी जो टीम थी, लोक कलाकारों की टीम, आज भी वो नाटक कर रही हैं। उन्नीस सौ पैंतालीस, चवालीस पैंतालीस के बाद बलराज साहनी, उत्पल दत्त, नेमीचंद जैन, इन लोगों ने भी अपनी अपनी नाट्य संस्थाएं बनाई थी। शांतिवर्धन के लिटिल बैले ट्रूप के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। तो ये सभी लोग जो भी नाटक करते थे, ये जन नाटक ही कहला सकता है, कहलाता है। ये कुछ इसके दो तीन फोटोग्राफ्स हैं। ये पृथ्वीराज कपूर के, पृथ्वीराज के ये राज कपूर दिखाई दे रहे हैं इधर, ये शशि कपूर दिखाई दे रहे हैं, और ये ये शम्मी कपूर है, और ये मेरे ख्याल से छोटे ये होने चाहिए उनके बेटे। तो और ये इधर चरणदास चोर का एक ये सीन है। ये पुराना वाला चूंकि फोटो है तो उस जमाने का, नहीं तो चरणदास चोर तो उनके अभी के बहुत सारे रंगीन में आपको गूगल वगैरह में भी मिल जाएंगे। तो ये सारे के सारे इन लोग के जो नाटक होते थे, उन उसमें लगता था कि हमारी अपनी परिस्थितियां बताई जा रही हैं, उस पर चर्चा की जा रही है, और कहीं ना कहीं उसका हल ढूंढने में दर्शकों को प्रेरित किया जाता था कि आप अपना हल स्वयं भी ढूंढने की कोशिश करें। अब इसका महत्वपूर्ण एक प्रकार है, ये हम अंत अंत की तरफ जन नाटक के बढ़ रहे हैं। ये प्रकार बहुत ही लोकप्रिय हुआ, यहाँ तक कि सरकारों ने भी या अलग-अलग राजनीतिक दलों ने भी इस नाटक के प्रकार को अपना लिया है। नुक्कड़ नाटक, इसको सड़क नाटक भी कहते हैं। अलग-अलग जगह पे इसको अलग-अलग, मराठी में जैसे इसको पथ नाट्य कहते हैं, अलग-अलग शब्द हैं इसके लिए अलग-अलग जगहों पे। ये सभी प्रकार के नाट्य प्रकारों का मिश्रण है। क्योंकि ये अब दर्शकों तक अपनी बात सीधे पहुंचाने के लिए होता है, जो हमने एकदम शुरू में बात की थी कि दर्शकों के पास ये स्वयं जाता है, तो इसलिए तात्कालिक रूप में, समसामयिक रूप में जो भी विषय होते हैं उनको ये उठाता है। इसमें लोकमंच की सादगी होती, क्योंकि इसमें कोई मंच सज्जा नहीं होती, कुछ भी नहीं होती। कोई भी एक जगह चुन ली जाती है, वहां या तो दरी बिछाई जाती है, दरी भी नहीं बिछाई जाती, और उस पर सीधे सीधे खेला जाता है। कल्पनाशीलता होती है। कल्पनाशीलता ये कि कहाँ पर क्या चीज दिखा दी जाए। रेलगाड़ी दिखानी है तो तुरंत जैसे बच्चे बच्चे लोग एक दूसरे के कपड़े पहनकर एक लाइन में दौड़ते हुए रेलगाड़ी बना लेते हैं, उस तरह की रेलगाड़ी बन जाती थी। प्रतीकात्मकता, यहाँ पे कोरस होता है, सारे कलाकार अलग अलग वेशभूषाओं में नहीं होते, एक ही वेशभूषा में होते हैं। और यदि उनको पुलिस बनना है तो एक डंडा ले लेंगे, पुलिस की टोपी लगा लेंगे, नेता बनना है पुलिस की टोपी, पुलिस नेता की टोपी लगा लेंगे, या कोई लड़की बनना है तो दुपट्टा ले लेंगे। तो इस तरह से वो अलग अलग प्रकार से प्रतीकात्मक प्रतीकात्मक वेशभूषा प्लस उनकी बॉडी लैंग्वेज, ये सब प्रतीकात्मक होती है। इसमें लचीलापन होता है कि हर जगह का जो मंचन होता है उनका, वो उस उस जगह की जगह के हिसाब से होता है कि वहां पर क्या अभी घटना घटी है और क्या वहां से साम्य हो सकता है। फिर बीच बीच में गीत भी होते हैं, पर ये गीत उस तरह के गीत नहीं होते जैसे मंच पर प्रस्तुत किए जाते हैं, क्योंकि सड़क पर यदि आप करेंगे, नुक्कड़ पर करेंगे या किसी के आंगन में करेंगे तो आपको वो सुविधाएं नहीं मिल सकती कि आप अपने पूरे वाद्य वगैरह फैला के बैठे और फिर ये करें। इसलिए प्रायः सिर्फ ढोलक और एक डफली या एक खंजड़ी लेकर ये नाटक होता है, उसमें तालबद्धता ज्यादा होती है, क्योंकि सुर साधने का तो उतना समय नहीं रहता, भीड़ भी रहती है आसपास, वहीं से एकदम नजदीक में, तो उनका शोरगुल भी रहता है। इसलिए तालियों के माध्यम से या ढोलक या जो भी तालवाद्य होगा उसके माध्यम से तालबद्ध उसमें गतियां की जाती हैं। सामूहिकता होती है, अकेला अकेला मंचन नहीं होता इसमें, पूरा समूह इसमें मोबिलाइज होते रहता है। अभी मैं एक आप लोगों को छोटा सा वीडियो दिखाऊंगी अंत में, उसमें आप लोगों को ये सारी चीजें समझ में आएंगी। और इसीलिए इन सब चीजों के कारण ये बहुत सस्ता होता है। ये भी इप्टा की प्रगतिशील परंपरा को आगे बढ़ाने वाला है। सबसे पहले नुक्कड़ नाटक बंगाल में, फिर बंगाल की बात आ रही है, बादल सरकार ने इसको बहुत प्रसिद्ध किया और बाद में फिर धीरे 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 करके सबने अपनाया। और उसके बाद हमारे बीसवीं सदी के अंत अंत में सफदर हाशमी ने, जो वो स्वयं भी इप्टा से निकले हुए थे, उन्होंने इसको बहुत लोकप्रियता दिलाई थी। तो इस तरह हम देखते हैं कि इसका स्वरूप राजनीतिक के साथ साथ सामाजिक सांस्कृतिक भी होता है। उसमें कई प्रकार के मुद्दे लिए जाते हैं। भाषा पर अभी हमने एक बीच में नुक्कड़ नाटक देखा कि हमारी जो लोक बोलियां हैं या बाकी हैं वो धीरे धीरे लुप्त होती जा रही हैं, और जो अंग्रेजी है या जो हमारी चौदह प्रमुख भाषाएं या अट्ठाईस प्रमुख भाषाएं मानी जाती हैं संविधान की सूची के अनुसार, उन्हीं का बोलबाला हो रहा है और पूरे देश की असंख्य भाषाएं धीरे धीरे विलुप्त हो रही हैं। तो क्या ये ठीक है? भाषा के कारण उनकी संस्कृति जुड़ी है, अनेक लोग जुड़े हुए होते हैं, उन सबको एक तरह से हम साइडलाइन करते जा रहे हैं, क्या ये उचित है? इस तरह का एक नाटक बीच में मैंने देखा था। तो ये इस तरह से नुक्कड़ नाटक बड़ा ही सीधे सीधे असर करने वाला, बहुत नजदीक से दर्शकों को, यहाँ पे दर्शक दूरी पे नहीं होते हैं जैसे प्रेक्षागृहों में होते हैं, चारों तरफ प्राय लगाकर या तीन तरफ दर्शकों की दर्शकों को इकट्ठा कर दिखाए जाते हैं।
ये ये इस तरह से नुक्कड़ नाटक प्राय होते हैं। एक समान ये कपड़े पहने हुए हैं लोग, सबने एक समान, लड़के हो चाहे लड़कियां हो, एक समान सब पहनते हैं और अलग अलग रोल करते चलते हैं। ये कुछ लोगों के इसमें आप देखना देखा दुपट्टा हुआ है, या कुछ लोगों ने कुछ पोस्टर वगैरह टांग लिया है, या किसी ने कुछ और कर लिया है। तो इस तरह से अलग अलग तरीके से उन लोग करते चलते हैं। ये अंतिम वीडियो है। ये दिल्ली का अस्मिता थिएटर ग्रुप है। बहुत लड़के लड़कियां हैं इसमें, बिल्कुल युवा लड़के लड़कियां। तो ये जनगीत गाते हुए भी बहुत सारे सारा जन जागरण करते हैं। और साथ ही।
मैंने तुमसे कितनी बारी कहा है कि मेरा पीछा मत किया करो।
मैंने भी तो तुमसे कितनी बार कहा है, तुम हो ही इतनी खूबसूरत कि मुझसे रहा ही नहीं जाता।
देखो, मैं पहले ही तुम्हें बहुत बार इग्नोर कर चुकी हूँ और कुछ दिनों में मेरी शादी होने वाली है। अगर तुमने मुझे दोबारा परेशान किया ना तो मैं अपने पेरेंट्स से तुम्हारी कंप्लेंट कर दूंगी।
अरे अरे अरे, मम्मी पापा के पास जाने की क्या जरूरत है? अच्छा, तुम्हारी शादी होने वाली है। <laughs> इधर आओ, मैं तुम्हें और भी खूबसूरत बना देता हूँ, तुम्हारा परमानेंट मेकअप कर देता हूँ तेजाब से।
हाथ छोड़ो मेरा, हाथ छोड़ो मेरा, मैंने कहा हाथ छोड़ो मेरा। हमने कुछ नहीं देखा, हमने कुछ नहीं देखा, हमने कुछ नहीं देखा।
जब भी कोई लड़की किसी लड़के से बात नहीं करती या फिर उसका ऑफर एक्सेप्ट नहीं करती तो या तो उसे गोली मार दी जाती है या उस पर तेजाब फेंक दिया जाता है। गोली मारना, तेजाब फेंकना, ब्लेड से काटना आम हो चुका है। जिस दिन दिल्ली के पुलिस कमिश्नर प्रेस कॉन्फ्रेंस में स्टेटमेंट देते हैं कि दिल्ली में महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराधों में 40% की कटौती हुई है, उसी दिन दिल्ली यूनिवर्सिटी की एक लड़की को खुलेआम बेरहमी से गोली मार दी जाती है। हमारे देश के बड़े-बड़े अधिकारी कहते हैं कि अगर लड़कियां रात को बाहर निकलेंगी तो बलात्कार तो होगा ही। ममता बनर्जी कहती है कि बलात्कार इसलिए हो रहे हैं क्योंकि लड़के और लड़कियों के बीच में इंटरैक्शन बढ़ता जा रहा है। मैं आप सबसे पूछती हूँ, क्यों इस सवाल को हम हमेशा लड़कियों की अस्मिता के साथ जोड़ देते हैं? क्यों हम हमेशा लड़कियों पर ही अंकुश लगाने की बात करते हैं?
बस, मेट्रो या किसी भी पब्लिक प्लेस पे जब कोई लड़का किसी लड़की को छेड़ रहा होता है या फिर उससे मजे लेने की कोशिश कर रहा होता है, तब हम अपनी आंखें क्यों फेर लेते हैं?
हम किसी लड़की या औरत पर कमेंट पास करने से पहले ये क्यों नहीं सोचते कि हमारी इस तरह की बदतमीजी से, इस तरह के बिहेव से उनके दिल पर क्या गुजरती होगी।
हमारा एक मिनट का मनोरंजन किसी की मानसिकता पर फिजिकली और इमोशनली क्या असर डालता है, क्या हमने कभी सोचा है?
एक बार, सिर्फ एक बार खुद को लड़कियों की जगह पर रखकर देख लो, पता चल जाएगा कुछ ना कर पाने की कसक क्या होती है।
हम इन लड़कियों को freedom of speech, freedom of movement तक देने को तैयार क्यों नहीं है? एक बार सोच कर तो देखिए कि आदमियों के इस तरह के व्यवहार से कितना टूटती, कितना सहमती और कितना डरती है लड़कियां।
छोटी सी आशा, मस्ती भरे मन की, भोली सी आशा, चांद तारों को छूने की आशा, आसमानों में उड़ने की आशा, दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, मस्ती भरे मन की, भोली सी आशा।
शुक्रिया सबका। वंदना जी का खास शुक्रिया कि उन्होंने ये किया। मेरे ख्याल से मैंने ज़्यादा टाइम ले लिया है, और अगर यदि कुछ किसी को सवाल पूछने हैं तो पूछे जा सकते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया उषा जी। मेरी आवाज़ आप तक सभी तक आ रही है?
जी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। आपने बहुत सिलसिलेवार ढंग से बिल्कुल शुरुआत नवजागरण से लेकर आज़ादी से पहले नाटकों की जो स्थिति रही है, नाटकों की जो भूमिका रही है, यहाँ तक कि संस्कृत नाटक की पृष्ठभूमि के को लेते हुए आप नवजागरण तक आते आते भारतेंदु युग और प्रसाद जी को जो बच्चे हम हम लोग जो अनुभव करते हैं अपने पढ़ाने के दौरान कि बच्चे प्रसाद के नाटकों के बाद अक्सर बहुत सारी चीज़ों खोजते रहते हैं और वो जो नहीं मिलता है या बहुत बेसिलसिलेवार ढंग से मिलता है, उसे आपने बहुत मुखर और स्पष्ट ढंग से रखा है। तो और ख़ास तौर से जो जन नाटक, इसमें और लोक और जन के बीच जो भ्रामक स्थिति हमारे भीतर बनी रहती है कि आखिर हम अपने साहित्य के माध्यम से, संस्कृति के माध्यम से जो भी हम पढ़ाई करते हैं उसके माध्यम से किन चीज़ों को एड्रेस करना चाहते हैं, हम समाज में किस तरह का परिवर्तन चाहते हैं, हम समाज को कैसा बनाना चाहते हैं। तो ये हमारे बच्चों के लिए, हमारी छात्राओं के लिए विशेष तौर पर बहुत ही उनको सहायता मिलेगी इसे समझने में, उनको पाठ्यक्रम को समझने के लिए भी और समाज को समझने के लिए भी, क्योंकि हमारा महाविद्यालय छात्राओं के लिए विशेष है, तो उनके लिए ये और भी ज़रूरी रहा कि जन नाटक जो हैं वो हमारे जो हमारी अस्मिता है, हमारी संघर्ष है, हमारी जो परंपरा है वो उससे कैसे जुड़ा हुआ है और उसे कैसे और ज़्यादा जोड़ना है और अपने जीवन से उसे जीवन में उसे बना कर रखना है।
तो ये जो पूरी चीज़ आपने बताई है ये हमारे लिए भी, हमारे बच्चों के लिए बहुत ही ज़रूरी रहा। और मुझे विशेष रूप से इसलिए भी अच्छा लगा क्योंकि इसमें आपने कुछ वीडियो क्लिप्स के सहारे से, कुछ गीत के माध्यम से और बहुत ही क्रमबद्ध तरीके से पीपीटी के माध्यम से बताया, तो मुझे वो क्लासरूम की फीलिंग के साथ बच्चे उसमें जुड़े रहे हैं। और मैं बार बार आपको महाविद्यालय की तरफ से, हम सभी की तरफ से, हिंदी विभाग की तरफ से, आईक्यूएसी की तरफ से, अपनी तरफ से धन्यवाद देना चाहूँगी। लेकिन हमारी प्राचार्य जो बहुत ही व्यस्त हैं इन दिनों, महाविद्यालय में तरह तरह की गतिविधियां और बहुत ज़रूरी काम चल रहे हैं, तो व्यस्त हैं, उसके बावजूद वो जुड़ी हुई हैं, उन्होंने सुना आपको, और मैं उन्हें आमंत्रित करती हूँ कि वे धन्यवाद ज्ञापन।
धन्यवाद डॉक्टर वंदना। सुनाई दे रहा है ना?
जी, आपकी आवाज़ आ रही है मैडम?
हाँ, ओके, धन्यवाद। और मुझे आप लोग कहा कि धन्यवाद दीजिए, तो मैं पहले ये कहना चाहूंगी कि जैसे आज का टॉपिक था Jan Natakon Ki Parampara, लेकिन ये नाटक वर्ड जो मतलब है, जो पहले के जमाने में जैसे लोग एक बहुत बड़ा शौक हुआ करता था, जैसे आज फिल्म के लिए लोग रखते हैं वैसे नाटकों के लिए भी रखते थे। और एलाइट क्लासेस, मतलब ये मतलब जो हाई क्लासेस रहते थे ना, वही सब चाहते थे देखने के लिए। और फिल्म तो हम सभी क्लास के लोग देखते हैं, लेकिन नाटक ऐसी चीज थी कि एक मेंटेन था, एक क्लास था जो देखते थे और अप्रिशिएट करते थे। और उस समय मतलब काफी <coughs> जैसे मैडम है महाराष्ट्र से, तो महाराष्ट्र में कहाँ से वो मुझे नहीं पता, लेकिन पूना में बाल गंधर्व एक हॉल है जहाँ पे नाटक डिस्प्ले होता है, हमेशा नाटक हुआ करता है। तो लोग वहां पे इतने मतलब हमने देखा हुआ है कि आ, कितनी रुचि से लोग जाते थे देखने के लिए। और एक्टिंग मतलब नाटक भी एक एक्टिंग होता है, फिल्मी लाइन में भी लोग एक्टिंग करते हैं, लेकिन ना, मेरे ख्याल से नाटक में जो एक्टिंग होता है वो नेचुरल, एकदम without retake, without any take बोल मतलब जो भी है। और फिल्म लाइन में लोग करते हैं तो वो रिटेक रिटेक काफी होता है। तो मतलब जो मेहनत नाटक में लगता है और जो कलाकार नाटक के होते हैं, मेरे ख्याल से उनकी तुलना तो हम किसी से कर ही नहीं सकते हैं। तो एक और जो मैडम ने आज नाटक के बारे में जो अभी मैंने जो सुना लास्ट में, मैडम ने इसके नुक्कड़ नाटक के बारे में जो कहा और क्लिप्स भी दिखाया लोगों को, तो मुझे जो बच्चे इससे जुड़े हुए, मुझे लगता है कि बच्चे काफी कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा उनको, लेकिन नाटक में कहीं ना कहीं रुचि लोगों की कम होती जा रही है। तो इसके पीछे एक शोध होना चाहिए कि लोगों की रुचि क्यों कम हो रही है इसमें। तो इस तरह के व्याख्यान जो है लगातार होनी चाहिए और लोगों में रुचि उत्पन्न कराना चाहिए। तो मैडम ने जो उषा उठाले अठाले मैडम ने जो अपना एक्सपर्टाइज जो इस पे दिया, लोगों को नॉलेज जो शेयर किया, उसके लिए मैं कॉलेज के तरफ से, अपने स्टाफ के तरफ से, स्टूडेंट्स के तरफ से उनको धन्यवाद देती हूँ और आभार व्यक्त करती हूँ कि आपने इतना सरल भाषा में हमारे स्टूडेंट्स के सामने आपने विचार रखा और लोगों को मतलब ये। लेकिन मैं वंदना जी से एक और चीज गुजारिश करूंगी कि ये एक लेक्चर खाली मत रखिए, इसको आप लोग लोगों के बीच में जागरूकता लाइए कि जहां नाटक कहीं लुप्त होते जा रहे हैं उसको वापस जीवित करिए। तो यही मेरा कहना है और मुझे मौका देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.
धन्यवाद दुबे मैडम।
बहुत बहुत धन्यवाद मैडम।
धन्यवाद।
आज
आपलं आपला आभार व्यक्त करते मी।
आभार। वैसे मैं मूल छत्तीसगढ़ से हूँ, अभी अभी मैं पिछले साल से मुंबई में आई हूँ, पर मराठी भाषी ही हूँ और मराठी अनुवाद भी, अनुवाद भी मराठी।
धन्यवाद। अच्छा, मराठी भाषा आपका सरनेम देख के पहचान गई ना मैं कि अठाले मतलब आप मराठी भाषी होंगी।
जी
तो मैं, मैं पूना को बिलोंग करती हूँ, इसलिए मुझे मैंने बाल गंधर्व का उल्लेख किया कि वहां पे नाटक कितना प्रस्तुत होता है वहां पे।
अच्छा, बिल्कुल।
बहुत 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 धन्यवाद मैडम।
Okay, thank you very much.
आज आपने बहुत संक्षेप में जो धन्यवाद ज्ञापन दिया है उसमें दो तीन बिंदु आपने इतने बढ़िया तरीके से रखे कि मुझे भी आश्चर्य हुआ, क्योंकि मैडम साहित्य हम लोग के विषय से नहीं है, लेकिन वो जिस तरह से कभी-कभी बोलती हैं तो आश्चर्य होता है कि उनका ध्यान है, चीजों की निशानदेही वो करती हैं। जैसे वो बता रही हैं कि नाटक लुप्त होते जा रहे हैं। देखिए हम सब ये फील करते हैं तो हम तो अपने विषय में हैं, लेकिन उनका इस तरफ ध्यान है, चाहे जिस भी तरीके से पूना के कारण या और भी जगहों से कई जगहों पर जाती रहती हैं, देखती रहती हैं, तो उन्होंने पहली बात रखी कि नाटक लुप्त हो रहे हैं और इसे जीवित करने के लिए हमें इसके लिए बहुत सारे काम करने चाहिए। दूसरा जो मुझे बहुत अच्छा लगा आपके वक्तव्य मैडम, वो ये लगा कि आप कह रही थी कि पहले के लोग नाटक जाते थे तो बहुत बड़े-बड़े वर्ग के लोग नाटक देखने जाते थे, बहुत सामान्य धरातल पर जीने वाले, रोज कमाने खाने वाले, छोटे मोटे काम करने वाले लोग नाटक में, नाटक बड़ी चीज होती थी उनके लिए। तो आज हमारा विषय ही यही था, इसलिए मुझे ये लगा कि आपका ध्यान इस तरफ है कि देखिए पहले क्या चीज होती थी और जनता से कैसे धीरे धीरे नाटक को जोड़ना जरूरी है, और वो जुड़ा है और उस पर काम हो रहा है कि और भी वो लोगों के बीच में जाए। तो इतना बढ़िया धन्यवाद ज्ञापन आपने दिया संक्षेप में, बहुत अच्छा लगा। और हिंदी विभाग की तरफ से भावना मैडम यहाँ पर हैं, लेकिन I Q A C की हमारी समन्वयक मैडम भावना जी भी हैं यहाँ पर, और उनकी तरफ से और महाविद्यालय की तरफ से, हमारी छात्राओं की तरफ से, और भी जो लोग यहाँ पर नाटक विषय से संबंधित हैं या जिन्हें इस पर बात रखनी थी या सुननी थी, वे भी यहाँ पर जुड़े हुए हैं। कुछ लोग बीच में से ही निकल भी गए हैं, जिनको जहाँ तक सुनना था वे वो सुनकर निकल गए हैं। फिर भी काफी लोग जुड़े रहे और प्रश्न तो उस तरह से नहीं रख पाए क्योंकि यहाँ पर कुछ क्वेश्चन मैंने रखे थे कि शायद मैसेज बॉक्स में आ जाएं, तो प्रश्न उस तरह से बन नहीं पाए थे, तो उसको मैंने छोड़ दिया है। लेकिन आ, मेरा ख्याल है कि जो छात्राएं हैं वे उत्साहित थी और जिस तरह से वो लिख रही थी, मुझे इससे अनुमान हुआ कि उन्हें इससे बहुत सहायता मिली है अपने पाठ्यक्रम को समझने के लिए। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। IQAC का, हिंदी विभाग की सभी अध्यापिकाएं यहाँ पर जुड़ी हुई हैं, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। उषा जी आपको पुनः धन्यवाद।
धन्यवाद।
जी।